हेलो बच्चों, आज हम बात करेंगे Differential Equation की, राइट। JEE Main 2023 PYQ series में हम बात करने जा रहे हैं Differential Equation की, ठीक है। Differential Equation में हम जानते हैं कि हमें दो चीजों की जरूरत पड़ती है, एक तो डिफरेंशिएशन की और एक इंटीग्रेशन की। अगर हम सॉल्यूशन की बात करेंगे तो हमें जनरली इंटीग्रेशन की जरूरत पड़ती है, जिसके अंदर हम कुछ मेथड्स को डिस्कस करते हैं, जिसमें वेरिएबल सेपरेबल होता है, होमोजीनियस होता है यहाँ पर, और लीनियर Differential Equation होता है। तो तीन तरीके से हम सॉल्यूशन को निकालते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन करके हर क्वेश्चन को, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, let y is equal to y of x be the solution of the differential equation x cube dy, ठीक है, x cube dy plus x y minus का one, x minus x y minus का one, dx is equal to zero, x greater than zero, y of one by two is equal to three minus e, then y of one is equal to, ठीक है। तो फटाफट से देख लेते हैं यहाँ पर। अब देखिए x cube dy है और यहाँ पे है एक्स वाई माइनस का वन डी एक्स बराबर जीरो, ठीक है। तो पहले हम ये देखते हैं कि क्या ये वेरिएबल सेपरेबल से हो जाएगा, क्या वेरिएबल हम सेपरेट कर पा रहे हैं, तो आंसर is no, ठीक है। क्या हम एक्स और वाई को अलग कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे, ठीक है। दूसरा फिर आता है यहाँ पर, क्या इनकी डिग्री विग्री सेम है, तो यहाँ पे तीन और इसका मैच ही नहीं कर रही, तो होमोजेनियस पॉसिबल नहीं हो पाएगा। फिर हम चलेंगे लीनियर की तरफ, तो देखिए लीनियर में यहाँ पे बैठ जाएगा dy by D x हमारा हो जाएगा यहाँ पर प्लस का y अपॉन एक्स स्क्वायर बराबर वन अपॉन एक्स क्यूब, दिख रहा है आपको। यहाँ से आ जाएगा y अपॉन एक्स स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा वन अपॉन में एक्स क्यूब। अब बस आप डायरेक्टली यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे ये लीनियर Differential Equation है y के अंदर, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल देंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा e की पावर में वन बाई एक्स स्क्वायर, ठीक है, और dx। तो सोल्व करेंगे तो e, यहाँ पे आ जाएगा e की पावर में वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा माइनस का वन बाई एक्स, माइनस का वन बाई एक्स, है ना। तो बस अब इसका डायरेक्टली सॉल्यूशन आ जाता है y into integrating factor is equal to integration of, है ना, right hand side into integrating factor और dx, और प्लस का c भी आएगा, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे हमें इसका इंटीग्रेशन करना है भाई, है ना। इसका इंटीग्रेशन करने के लिए अब वही चीजें अप्लाई करेंगे जो हम इंटीग्रेशन में करते थे। देखो one by minus one by x को अगर हम टी मान लेते हैं यहाँ पर, तो one by x square d x यहाँ पर हो जाएगा डी टी के बराबर, और हमारा काम बन जाएगा यार, क्या बोलते हो यार, है ना। इसमें से वन बाई एक्स तो आपका टी बन जाएगा, तो माइनस का यहाँ पर देखो ये हो जाएगा टी, और one by x square d x आपका डी टी बन जाएगा, और ये आ जाएगा ई की पावर में टी, ठीक है। टी इंटू ई की पावर टी का हमें इंटीग्रेशन करना है, तो यहाँ पर हमारा ये बन जाएगा फर्स्ट फंक्शन और ये बन जाएगा सेकंड फंक्शन। यहाँ पे बाई पार्ट्स इसका इंटीग्रेशन करेंगे, तो माइनस टी को रखेंगे एज it is, और ई की पावर टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा ई की पावर टी माइनस टी क्या करेंगे डिफ्रेंशिएशन, और ई की पावर टी का करेंगे इंटीग्रेशन तो ई की पावर टी आ जाएगा फाइनली और प्लस का सी साथ में है सी, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा माइनस टी इंटू ई की पावर टी, ठीक है। तो टी की जगह पे हम रख देंगे माइनस का वन बाई एक्स, तो आ जाएगा प्लस का वन बाई एक्स ई की पावर माइनस का वन बाई एक्स, है ना, और माइनस और माइनस तो प्लस हो जाएगा और ई की पावर टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा ई की पावर टी, तो यहाँ पे आ जाएगा ई की power minus one by x और प्लस का सी। तो बेसिकली हमें क्या मिला, यहाँ से ई की पावर माइनस एक्स से डिवाइड कर दें तो यहाँ से आ जाएगा y is equal to one by x plus c plus one, है ना, ये आएगा, ठीक है। आगे की कहानी कुछ ऐसे है कि y of one by two बराबर है थ्री माइनस ई के बराबर। अच्छा c यहाँ पे e की पावर माइनस वन बाई एक्स से डिवाइड किया तो यहाँ पर c इंटू ई की पावर वन बाई एक्स भी आएगा, राइट, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर अगर मैं सोल्व करता हूँ y of one by two, तो यहाँ पे x की जगह वन बाई टू और y की जगह थ्री माइनस ई है, तो थ्री माइनस ई बराबर x की जगह वन बाई टू रख देंगे तो टू प्लस यहाँ पे x की जगह वन बाई टू रख देंगे तो c इंटू ई स्क्वायर और प्लस का वन है ना। सोल्व करें तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और आ, c आ, यहाँ पे आ जाएगा, अगर सोल्व करें तो सी ई स्क्वायर बराबर आ जाएगा माइनस ई के और यहाँ से आ जाएगा माइनस वन बाई ई के, है ना। सी की वैल्यू आ जाएगी minus one by e, minus one by e है ना, सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई ई, ठीक है। यहाँ पे y of one, x की जगह वन रख देंगे यहाँ पर, तो y की क्या वैल्यू आएगी वो देख लेते हैं। तो वन प्लस सी की वैल्यू कितनी आई है यहाँ पर, माइनस का वन बाई ई आई है, तो माइनस का one by e into e की पावर वन है ना, ठीक है। ई की पावर वन क्या हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा प्लस का वन, तो ई से ई कैंसिल हो गया, वन से वन कैंसिल हो गया, तो y of one बराबर आ जाएगा वन के, है ना। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। चलिए चेक कर लेते हैं, तो बिल्कुल फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा। कैलकुलेशन है, बस आपको कॉन्सेप्ट का समझ में आना चाहिए कि कॉन्सेप्ट क्या लग रहा है यहाँ पर। अपने पास जो मेथड है उसको एक बार अच्छे से देख लो कि वेरिएबल सेपरेबल कब लगाते हैं, होमोजेनियस कब लगाते हैं और लीनियर Differential Equation लगाते हैं कब, है ना। और ये भी देखो कि लीनियर Differential Equation में क्या प्रोसेस होता है, ठीक है। तो उसके अंदर इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं और इसके बाद सोल्व कर लेते हैं। होमोजेनियस में हम y बराबर we x या x बराबर वी वाई रखते हैं, वो हम उसके बाद सोल्व कर लेते हैं। और वेरिएबल सेपरेट में डायरेक्टली वेरिएबल सेपरेट को वेरिएबल सेपरेट करके इंटीग्रेट कर देते हैं, ठीक है। चलिए इसके साथ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है let y is equal to y of x be the solution of the differential equation dx x square minus का three y square d x plus का three x y d y बराबर जीरो। अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पर भी सेपरेट नहीं हो पा रहा है, तो सेकंड में आते हैं कि क्या ये वेरिएबल से होमोजीनियस है। देखो डिग्री टू है, डिग्री टू है, यहाँ पे डिग्री टू है, तो काम बन गया होमोजीनियस है। इसको आप सेपरेट करके लिख लो यार, है ना। तो d y by d x बराबर आ जाएगा थ्री वाई स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर अपॉन में थ्री एक्स वाई, ठीक है। इसको इधर लेकर जाएंगे तो माइनस का थ्री एक्स वाई होगा, तो d y by d x अगर हम करेंगे तो माइनस का थ्री एक्स वाई से डिवाइड हो जाएगा, माइनस को एडजस्ट करेंगे तो यही आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखो कहानी अभी जस्ट मैंने बताई दी आपको, ठीक है। Y बराबर वी एक्स रख देंगे, ठीक है, y बराबर वी एक्स रख देंगे तो यहाँ पे <clears throat> यहाँ से अगर हम सोल्व करें तो dy by D x हमारे पास आ जाएगा v plus x d v by d x. D y by d x की जगह पे ये रख देंगे v plus x d v by d x, यहाँ पे y की जगह we x रख देंगे तो आ जाएगा three v square minus one upon में यहाँ पे आ जाएगा थ्री वी, ठीक है। Y की जगह we x रखेंगे तो ये आ जाएगा v square x square minus का एक्स स्क्वायर, ये भी एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर तो कॉमन हो गया, तो थ्री वी स्क्वायर माइनस का वन अपॉन में थ्री वी बचेगा, ठीक है। अब यहाँ से सेपरेट सेपरेट खेलेंगे यार, है ना, तो v को इधर लेके जाएंगे x d v by d x, तो थ्री वी स्क्वायर माइनस का वन, v इधर आएगा माइनस का v बन के, तो माइनस का थ्री वी स्क्वायर अपॉन में थ्री वी, ठीक है, माइनस का वन बाई थ्री वी हो जाएगा। अब इसको इधर लेकर आएंगे यार, है ना, तो वहां से आ जाएगा थ्री वी डी वी बराबर माइनस का डी एक्स अपॉन में एक्स, है ना, तो three v square by two बराबर में आ जाएगा माइनस का l n x plus c. अब क्या कर रहे हैं ना अपन, इंटीग्रेट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। थ्री वी स्क्वायर, we की जगह पे हम रख देंगे वाई बाई एक्स, है ना, तो यहाँ से आ जाएगा थ्री वाई स्क्वायर अपॉन में two x square is equal to minus का एल एन एक्स और प्लस का सी। अच्छा, इसको ऐसे भी कर सकते हैं अगर अपन जरूरत पड़े तो, यहाँ पे सी एक्स भी लिख सकते हैं, एल एन सी एक्स, अगर यहाँ पे जरूरत रहेगी तो, है ना। पर देखो आगे हमें दे रखा है वाई ऑफ वन बराबर वन दे रखा है, तो एक्स की जगह वन और वाई की जगह वन, तो थ्री बाई टू बराबर आ जाएगा, यहाँ पे वन रखेंगे जीरो हो जाएगा, तो सी के लिए थ्री बाई टू आ गए ना, ठीक है, सी के लिए थ्री बाई टू आ गई। और हमें चाहिए सिक्स वाई स्क्वायर ई, ठीक है, सिक्स वाई स्क्वायर ई मतलब वाई ऑफ ई निकाल लो पहले तो आप, है ना, वाई ऑफ ई निकाल लो, ठीक है। तो यहाँ से वाई ऑफ ई निकालेंगे तो एक्स की जगह ई रख दो, तो यहाँ से थ्री वाई ऑफ ई का स्क्वायर आ जाएगा, है ना, अपॉन में एक्स की जगह पे ई रख रहे हैं ना, माइनस का एल एन ई, उसकी वैल्यू तो माइनस का वन हो जाएगी और प्लस का थ्री बाई टू, तो यहाँ से कितना आ जाएगा वन बाई टू आ जाएगा, टू से टू कट जाएगा, तो वाई ऑफ ई का होल स्क्वायर आ जाएगा ई स्क्वायर बाई थ्री के बराबर।
ठीक है, यहाँ से कितना आएगा वन बाई टू, टू से टू कट जाएगा तो ई स्क्वायर बाई थ्री आएगा ना। आ, अच्छा सिक्स ई स्क्वायर, सिक्स भी मल्टीप्लाई में ना, हाँ तो ई स्क्वायर बाई थ्री से सिक्स मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू ई स्क्वायर आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है, तो fourth is the correct answer, ठीक है बेटा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है let y is equal to y of x be the solution curve of the differential equation dy by dx is equal to y upon x into में one plus x y square one plus l n x, है ना, ठीक है। X is greater than zero, y of one is equal to three, then y square of x upon nine is equal to, ठीक है बेटा। यहाँ पे पहले हम समझेंगे क्या ये होमोजेनियस का केस है, तो देखो वन की वजह से होमोजेनियस का केस तो नहीं है, क्या वेरिएबल सेपरेट हो सकता है, तो आंसर इज वेरिएबल भी सेपरेट नहीं हो पाएगा। तो हम चले जाएंगे Differential Equation की तरफ, लीनियर Differential Equation की तरफ, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, हम यहाँ से एक्स वाई स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं ना। अगर मैं यहाँ पे एक्स वाई स्क्वायर कॉमन लूंगा तो बाहर कितना आएगा, बाहर आएगा एक्स वाई स्क्वायर, तो that means यहाँ पे आ जाएगा d y by d x is equal to, यहाँ पर आ जाएगा वाई क्यूब इंटू में वन अपॉन में एक्स वाई स्क्वायर है ना, plus sorry one upon x y square आ जाएगा ना यहाँ पर, है ना, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा one plus l n x, ठीक है, और इनटू में सॉरी यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद में वाई क्यूब से इसको डिवाइड कर देते हैं, तो one upon y cube d y upon में डी एक्स बराबर आ जाएगा, अच्छा इसको इधर लेके आ सकते हैं ना, तो माइनस का one by x y square, ठीक है, और is equal to one plus l n x. अब यहाँ पे कहानी थोड़ा सा पेचीदा है कि हमें यहाँ पे लीनियर अभी दिख नहीं रहा है ना, पर अगर हम थोड़ा सा इसको सोचें ना तो लीनियर हमें दिख जाएगा ये फटाफट से। देखो यहाँ पे x का फंक्शन है, यहाँ पे भी x का फंक्शन है, यहाँ पे y हमें ओनली चाहिए था, पर यहाँ पे तो वन अपॉन वाई स्क्वायर है, तो कहानी में वन अपॉन वाई स्क्वायर को हमें चेंज करना पड़ेगा यार, है ना। तो यहाँ पे चेंज होगा तो यहाँ पे भी चेंज होना चाहिए। तो देखो दिख रहा होगा आपको कि अगर मैं यहाँ पे minus one by y square को टी मान लेता हूँ, ठीक है, तो यहाँ से इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से माइनस का one by square one one by y square को टी माना है, तो यहाँ से अगर डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आ जाएगा टू अपॉन में वाई क्यूब, dy बराबर आ जाएगा dt, ठीक है, क्लियर है बेटा, है ना, या dy by D x बोल सकते हैं इसको, तो ये dt by D x हो जाएगा। क्लियर है बेटा, है ना। तो यहाँ से कितना आएगा, two upon y cube d y by d x is equal to d t by d x. तो one upon y cube d y by d x. अच्छा यहाँ पे क्या करो, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दो, सबसे बढ़िया काम रहेगा। तो ये पूरा का पूरा आपको दिख रहा होगा, ये पूरा का पूरा आपको d t by d x है ना, तो ये आ जाएगा d t by d x, और हम पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का टू बाई एक्स, अच्छा माइनस का वन बाई स्क्वायर को टी माना है ना आपने, तो ये आ जाएगा टू बाई एक्स टी है ना, और यहाँ पे आ जाएगा two into one plus l n x. कहानी सिंपल हो गई यार, है ना, कहानी यहाँ पर सिंपल हो गई, ठीक है। अब हमें देखो आराम से दिख रहा होगा कि ये टी में लीनियर Differential Equation है, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेना है, e की पावर टू बाई एक्स का इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेशन करेंगे तो आप यहाँ से आ जाएगा e की power two l n x x square आ जाएगा ना, ठीक है। आ, तो आ जाएगा t into integrating factor is equal to integration of integrating factor into R H S है ना, जो कि two into one plus l n x है ना, ठीक है। एक बार कैलकुलेशन चेक कर लेते हैं यहाँ पर। आ, ठीक है, यहाँ पर ही आ जाएगा अपने पास में ना, टू बाई एक्स का सही है यहाँ पर, ठीक है, सही है। अब आगे देखो यहाँ पर इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे ना। अब x square into one plus l n x है, ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन हमें यहाँ पे करना रहेगा, ठीक है। तो इसको हम मान लेते हैं सेकेंड फंक्शन, इसको मान लेते हैं फर्स्ट फंक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता है सेकंड का करते हैं इंटीग्रेशन, तो एक्स क्यूब अपॉन में थ्री और फर्स्ट को रखते हैं as it is one plus l n x minus इसका फर्स्ट का करते हैं डिफरेंशिएशन, तो वन बाई एक्स आ जाएगा, और इसका करेंगे इंटीग्रेशन तो एक्स क्यूब बाई थ्री आएगा ना। तो यहाँ से बेसिकली कट के तो एक्स स्क्वायर आ गया ना। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ से आ जाएगा two by three x cube into one plus l n x minus two by nine आएगा, क्योंकि यहाँ पे फिर एक्स स्क्वायर आ गया तो एक्स क्यूब बाई थ्री बनेगा उसका वापस, है ना। तो माइनस का two by nine x cube आ जाएगा और प्लस का सी, ये मत भूल जाना भाई ना, प्लस का सी भी आएगा, ठीक है। तो ये कहानी कुछ ऐसे बनेगी हमारी। तो फाइनली हमें क्या मिला, टी इंटू में एक्स स्क्वायर है ना। अब टी की जगह आप चाहो तो वापस से रख सकते हो माइनस का वन बाई वाई स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे जाएगा माइनस का वन बाई वाई स्क्वायर, ठीक है, और बराबर यहाँ पे जाएगा two by three x cube को हम कॉमन ले लेते हैं, तो one plus L N x और माइनस का वन बाई थ्री है ना, प्लस का सी, ठीक है। देखो कहानी में दे रखा है y of one is equal to three है। अगर मैं x की जगह पे वन और y की जगह पे थ्री रख देता हूं यहाँ पर, तो x की जगह पे वन और y की जगह पे थ्री, तो यहाँ पे क्या जाएगा अपने पास में माइनस का one by nine is equal to two by three है ना, और x की जगह पे आ जाएगा वन, तो ये आ जाएगा वन माइनस का one by two by three, L N one zero हो जाएगा प्लस का सी। तो अब यहां से देखो फोर बाई नाइन इसको इधर लेकर आएंगे तो माइनस का फाइव बाई नाइन हो जाएगा ना, तो सी की वैल्यू आ गई माइनस का फाइव बाई नाइन। अब आप क्या करोगे ना, यहाँ पे सी की जगह पे माइनस का फाइव बाई नाइन हम रख देंगे इस जगह पे, ठीक है, ये हमारा सी है ना, यहाँ पे माइनस का फाइव बाई नाइन रख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हम y square x upon nine निकालने वाले हैं। तो देखो वाई स्क्वायर एक्स क्या होगा ना, यहाँ से <clears throat> फाइव बाई नाइन आ गया, ठीक है। तो एलसीएम लेंगे यहाँ पर, <clears throat> तो ये यहाँ से इसका यहाँ से c की जगह माइनस का फाइव बाई नाइन रख देंगे और वाई स्क्वायर माइनस का एक्स अपॉन वाई स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे माइनस का एक्स अपॉन वाई स्क्वायर, और इसको अगर रेसिप्रोकल कर देते हैं तो वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स आ जाएगा माइनस का, अगर हम चाहें तो, है ना। और यहाँ पे भी इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा पूरे का, तो वन अपॉन में ये देखो वन बाई थ्री और वन माइनस का one by three, two by three आ गया था। तो आप चाहो तो यहाँ पे वन बाई थ्री फिर बाहर ले लो, है ना, तो टू बाई नाइन बाहर आ जाएगा और एक्स क्यूब आ जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस का थ्री एल एन है ना, थ्री एल एन एक्स, जिसको एल एन एक्स क्यूब भी बोल सकते हैं, ठीक है। Two by nine L x ये आ जाएगा और माइनस का फाइव बाई नाइन। तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ से नाइन इधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, है ना, सॉरी नाइन डिवाइड में आ जाएगा क्योंकि वन बाई नाइन है, तो वन बाई नाइन मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो वाई स्क्वायर बाई नाइन बराबर जाएगा माइनस का एक्स अपॉन में, माइनस का एक्स अपॉन में, ठीक है, और ये अपॉन में एक्स क्यूब भी है ना, यहाँ पे आएगा माइनस का एक्स, और ये पूरा का पूरा रेसिप्रोकल लिया हुआ है ना अपन ने, ठीक है, तो यहाँ पे जाएगा माइनस का एक्स सॉरी यहाँ पर है वाई स्क्वायर एक्स है ना, तो वो आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से two x cube, two x cube into में two plus l n x cube minus का फाइव, टू एक्स क्यूब, और यहाँ से आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्थ वाला, सॉरी थर्ड वाला जो ऑप्शन है ना वो यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं इसको फटाफट से। आ, <clears throat> अगर कैलकुलेशन की बात करें तो y ऑफ वन हमें दे रखा है थ्री के बराबर, c बराबर माइनस का फाइव बाई नाइन आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे एक्स स्क्वायर है ना, हाँ ठीक है, तो यहाँ से सीधा सीधा यहाँ पे वो, जो आंसर आएगा वो तीसरा वाला आ जाएगा, ठीक है। तीसरा वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नजर आ रहा है, ठीक है बेटा, तो तीसरा हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा जिसकी वजह से गड़बड़ आ रही थी, ये एक्स स्क्वायर आएगा तो ये बिल्कुल करेक्ट हो रहा है ना, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, let y is equal to y of t be a solution of the differential equation dy by dt plus alpha y is equal to gamma into e की power minus beta t, where alpha is greater than 0, beta is greater than 0 and gamma is greater than 0, then limit t tends to infinity y of t is equal to, ठीक है। तो यहाँ पे y of t निकालना पड़ेगा हमें क्योंकि वो इसका सॉल्यूशन है। तो मैंने बोला है आपको कि सॉल्यूशन के लिए हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा क्या, ये चेक कर लेते हैं अपन, है ना। तो आ, देखो वेरिएबल आपका यहाँ पर सेपरेट नहीं हो पा रहा है, ठीक है, क्योंकि y अलग नहीं कर पा रहे अपन, अलग है पर आप dy के साथ में y नहीं लेकर आ पा सकते है ना, y, y dy के साथ में नहीं आ पाएगा, जैसे आएगा तो यहाँ पे भी y आ जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम देखें ध्यान से तो ये लिखा हुआ है dy by dt, ठीक है, प्लस का alpha y is equal to gamma into e की पावर माइनस बीटा टी। अब देखो यहाँ पे देखो ध्यान से तो लीनियर Differential Equation सीधा बना बनाया नजर आ रहा है आपको, तो आप बस डायरेक्टली इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लोगे, वो आ जाएगा यहाँ पर e की पावर में इंटीग्रेशन अल्फा dt और यहाँ से आ जाएगा e की पावर अल्फा t, ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर integration of right hand side into integrating factor. देखो इसको तो अपन लिख सकते हैं ना, आ, गामा तो बाहर आ जाएगा, e की पावर अल्फा माइनस का बीटा टी। अब इसका इंटीग्रेशन हमें करना है ना बस, ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा गामा e की पावर में अल्फा माइनस का बीटा टी अपोन में अल्फा माइनस का बीटा आ जाएगा और प्लस का सी आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा जो है इंटीग्रेशन यहाँ पर निकल कर आ गया, ठीक है। आगे जो लिखा हुआ है वो यहाँ पे बोला गया है कि y of t where t tends to infinity क्या होगा वो देखना है अपने को, है ना, ठीक है।
तो यहाँ पे इसको अगर हम e की पावर अल्फा t से डिवाइड कर दें तो y of t अपना जो है ना वो आ जाएगा यहाँ पर। अगर e की पावर अल्फा t से डिवाइड कर देंगे यहाँ पर तो यहाँ पे आ जाएगा गामा इंटू ई की पावर माइनस का बीटा t अपॉन में अल्फा माइनस बीटा और प्लस का c इंटू ई की पावर में माइनस का अल्फा t आ जाएगा। अब अगर t infinity को जा रहा है ना तो आपको समझ में आ रहा होगा कि e की पावर माइनस इन्फिनिटी हो रहा है, ये भी e की पावर माइनस इन्फिनिटी हो रहा है। तो यहाँ पे अगर t tends to infinity निकाल रहे हैं y of t के लिए, लिमिट निकाल रहे हैं अपन, तो वो कितना हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। तो फाइनली हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा आंसर में ना। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है बेटा। तो second is the correct answer. <clears throat> अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है let y is equal to f of x be the solution of the differential equation y into x plus one dx minus x square dy is equal to zero, y of one बराबर e है, then limit x tending to zero f of x is equal to, ठीक है। तो इसकी भी शुरुआत कर लेते हैं भाई। Limit x tending zero f of x पूछा है अपने से, राइट। यहाँ पे फंक्शन अपने को दे रखा है और ये इसका सॉल्यूशन है, ठीक है। चलिए भाई बात कर लेते हैं। तो y into x plus one d x, तो ये वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा ना, y into x plus one d x बराबर आ जाएगा एक्स स्क्वायर डी वाई, ठीक है। एक्स वाले को सब एक साइड ले लेके आओ है ना, तो x प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर आ जाएगा डी वाई अपॉन में वाई। अब इंटीग्रेट कर दो, हो गया काम खत्म। तो कितना आ गया, वन बाई एक्स प्लस का वन बाई एक्स स्क्वायर है ना, इसका इंटीग्रेशन है, और वन बाई वाई का इंटीग्रेशन है ना। इसका आ जाएगा एल एन एक्स, इसका जाएगा माइनस का वन बाई एक्स और प्लस का सी बराबर एल एन वाई, ठीक है। ये आएगा अपने पास में ना। आगे बोला है वाई ऑफ वन बराबर ई है ना, तो अगर आप x की जगह वन रखोगे तो y की वैल्यू ई आ जाएगी, तो x की जगह वन रख दो तो एल एन वन जीरो हो जाएगा, माइनस का x की जगह वन रख दोगे प्लस का c बराबर एल एन ई, इसकी वैल्यू वन हो जाती है, तो c की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी टू के बराबर, c की वैल्यू टू आ गई, तो यहाँ से आएगा एल एन एक्स माइनस का वन बाई एक्स प्लस का two equal to L N Y. अगर यहाँ से y निकालें तो y आ जाएगा e की पावर में एल एन एक्स माइनस का वन बाई एक्स और प्लस का टू, जिसको हम लिख सकते हैं e की पावर एल एन एक्स को तो हम x लिख सकते हैं इंटू में e की पावर माइनस का वन बाई एक्स और प्लस का टू, ये है अपने, है ना। अब अगर x zero को जा रहा है, समझो ध्यान से, अगर यहाँ पे x zero को जा रहा है तो limit x tending to zero फंक्शन है आपका x इंटू ई की पावर में two minus one by x. अगर x जीरो को जा रहा है तो ये जीरो को जा रहा है, और ये माइनस ई की पावर ई की पावर माइनस इन्फिनिटी को जा रहा है वो भी जीरो जाएगा। तो बेसिकली हमें क्या आंसर मिलेगा, जीरो मिलेगा यहाँ पे आंसर, है ना। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो सेकंड ही हमारा आंसर है, है ना। अगले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। Let y is equal to y of x be the solution of the differential equation x ln x dy by dx plus y x square ln x where x is greater than 1. If y of 2 is equal to 2 then y of e is equal to, ठीक है, y of e हमसे पूछा है यहाँ पर। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि इसका सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, इसको सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। पहले हम वही कहानी, क्या ये वेरिएबल सेपरेट हो रहा है यहाँ पर कि आंसर इज नो, नहीं हो पा रहा वेरिएबल सेपरेट। फिर हम कहेंगे होमोजेनियस है तो वो भी नहीं है। फिर हमें दिखा कि डिफरेंस लीनियर है, बिल्कुल दिख रहा है ना, क्योंकि x ln x से डिवाइड करते ही यहाँ पे x का फंक्शन आ जाएगा, यहाँ पे भी x का फंक्शन आ जाएगा। तो dy by D x हमारा हो जाएगा प्लस का y अपॉन में x ln x equal to x square upon l n x, है ना, sorry x square l n x upon में x ln x, तो यहाँ पे x आ जाएगा, ठीक है। अब हम बस वही कहानी इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेंगे, e की पावर में x ln x का integration, sorry x l n x नहीं, one by x l n x, ठीक है। अगर मैं ln x को t मानता हूँ तो one by x d x d t में चला जाएगा, तो ये dt अपॉन टी लिख रहा है ना, तो यहाँ से आ जाएगा e की पावर ln t, और t किसको माना था, ln x को, ये ln x हो जाएगा भाई, इसको पावर इंटरचेंज कर देंगे ना पर प्रॉपर्टी से, ठीक है। ln x आ गया यहाँ पर। अब ln x यहाँ पर हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया, अब तो बस खेलना है अपने को, है ना। तो y into integrating factor is equal to integration right hand side into integrating factor, ठीक है। X ln x का इंटीग्रेशन हमें करना है यहाँ पर, तो फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा हमारा ln x और सेकंड हो जाएगा x। फर्स्ट को रखेंगे एज इट इज, सेकंड का करेंगे इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का करेंगे डिफरेंशिएशन, सेकंड का करेंगे इंटीग्रेशन। यहां से आ जाएगा एक्स स्क्वायर इंटू में ln x अपॉन में टू माइनस का, देखो x x कट जाएगा, x बाई टू आ गया, और x का फिर वापस एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा ये ना, और प्लस का c, ये हमारा आएगा y into L N x, ठीक है, ये आ जाएगा, ठीक है। अब अगर आप चाहो तो यहाँ पे y y भी निकाल सकते हो, ठीक है। अब देखो आगे लिखा हुआ है y of e is equal to पूछा है अपने से ना, और हमें देखा तो y of टू बराबर टू, तो आप क्या करो ना, x की जगह टू और y की जगह टू रख दो यहाँ पर, तो यहाँ से आ जाएगा टू एल एन टू बराबर इसमें x के जगह टू और y की जगह टू रख देंगे तो आ जाएगा टू एल एन टू माइनस का x के टू रख देंगे तो माइनस का वन प्लस का सी, ये कट गया आपका, c की वैल्यू वन आ गई यहाँ से ना, c की वैल्यू वन आ गई। अब y ऑफ ई पूछा है तो हम यहाँ क्या करेंगे ना, x की जगह ई रख देंगे तो y l n e value one हो जाती है भाई, है ना, e square by two l n e value one हो जाती है, माइनस का e square by four plus का वन, है ना, ठीक है, टू स्क्वायर बाई फोर माइनस का ई स्क्वायर बाई फोर, तो ई स्क्वायर बाई फोर और प्लस का वन, जिसको हम लिख सकते हैं four plus e square by four. तीसरा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाना चाहिए यहाँ पर, है ना, तीसरा आंसर ही हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है let the solution curve y is equal to y of x of the differential equation dy by dx minus three x to the power five tan inverse x cube upon one plus x square sorry one plus x to the power six whole power three by two y two x e की power x cube minus tan inverse x cube upon root one plus x की पावर सिक्स, ठीक है। तो ये कहानी हमें दे रखी है। और अब देखो यार सीधा पास थ्रू द ओरिजिन लिखा हुआ है, then y of one is equal to, ठीक है। तो भाई देखो कहानी बहुत आसान है कि लीनियर Differential Equation, ये पूरा फंक्शन x का है, ये भी फंक्शन x का है ना, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो लीनियर Differential Equation है, थोड़ा लिख लेते हैं इसको जमा के, dy by D x लिखा हुआ है, माइनस में थ्री एक्स की पावर फाइव है, टेन इनवर्स एक्स क्यूब है, वन प्लस एक्स की power six three by two है, वाई है बराबर में टू एक्स ई की पावर में x cube minus tan inverse x cube upon में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, ये दे रखा है ना, ठीक है। अब यहाँ पे इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा e की पावर में माइनस का थ्री एक्स की power five tan inverse x cube upon one plus x की सिक्स थ्री बाई टू आ जाएगा, है ना, वन प्लस एक्स की पावर सिक्स और यहाँ पर थ्री बाई टू आ जाएगा, ठीक है। और ये हमें सोल्व करना है डी एक्स, है ना। तो अब इसको सोल्व करने के लिए हमने यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स क्यूब को टी मान सकते हैं, <clears throat> तो टेन इनवर्स एक्स क्यूब को टी मान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन करेंगे तो वन अपॉन में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, ठीक है, one upon one plus x की पावर सिक्स डी एक्स आ जाएगा डी टी के बराबर, ठीक है। <clears throat> और यहां से एक्स क्यूब निकाले अगर तो एक्स क्यूब आ जाएगा। अच्छा टेन इनवर्स एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन करें ना, टेन इनवर्स का डिफरेंशिएशन आ जाएगा one upon one plus x की पावर सिक्स, और एक्स क्यूब का भी करेंगे ना तो वहां से आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो और यहाँ पे एक्स क्यूब को अगर यहाँ से सोल्व करें तो आ जाएगा टेन टी के बराबर, है ना। तो देखो क्या क्या चला गया वो देख लेते हैं यहाँ पर। तो ये आ गया ई की पावर में माइनस, देखो three x square d x upon में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स यहाँ चला जाएगा, तो ये पूरा पूरा तो आपका क्या हो गया, डी टी हो गया ना, और बचेगा क्या, एक्स क्यूब बचेगा जिसको हम टेन टी लिख सकते हैं, और टेन इनवर्स एक्स क्यूब की जगह हम टी लिख सकते हैं, और बचेगा क्या, वन प्लस एक्स की पावर सिक्स की पावर वन बाई टू आएगा ना, तो वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, तो one plus tan square t का रूट आएगा ना। ये कहानी है भैया ना। अब बस आपको देखो ध्यान से, e की पावर माइनस यहाँ पर आएगा t into tan t upon में one plus tan square t क्या होता है, सेक स्क्वायर टी होता है, तो उसका तो सेक टी आ जाएगा, ठीक है। ये देखो sine t upon cos t होता है, ये वन अपॉन कोस टी होता है, तो यहाँ पे क्या आ गया आपका e की पावर में माइनस का t इंटू साइन टी आ गया ना, ठीक है, और डी टी आ गया। अब इसको तो सोल्व करना है, फर्स्ट और सेकंड फंक्शन सोल्व करेंगे, ये हमारा फर्स्ट हो जाएगा, ये हमारा सेकंड हो जाएगा। तो देखो यार है ना कैसे करेंगे परफॉर्म, e की पावर माइनस फर्स्ट को रखेंगे एज इट इज, सेकंड का करेंगे इंटीग्रेशन तो माइनस का कोस टी, ठीक है, माइनस फर्स्ट का करेंगे डिफरेंशिएशन तो वन हो जाएगा, और सेकंड का करेंगे इंटीग्रेशन तो माइनस का कोस टी आएगा यार, है ना। अब यहाँ पे फाइनली हमें क्या मिलेगा, e की पावर माइनस का माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा तो टी कोस टी, और माइनस का यहाँ पे आ जाएगा साइन टी, ठीक है। ये फाइनली हमारे पास में आएगा e की power t cos t minus का साइन टी। अब यहाँ पे कोस टी, कोस टी निकालेंगे, टी हम यहाँ पे रख देंगे टेन इनवर्स एक्स क्यूब, है ना। तो टेन इनवर्स एक्स क्यूब से अगर हम ट्रायंगल रूल फॉलो करें तो अगर थीटा है तो ये एक्स क्यूब अपॉन वन होता है ना, sorry x cube upon one लिखा हुआ है, तो एक्स क्यूब यहाँ पर क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर, और ये बेस आ जाएगा और ये आ जाएगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, ठीक है। अब बस आपको यहाँ पे सोल्व करना है इसको ना, e की पावर में t, t की जगह आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स क्यूब कोस टी की जगह हम कोस ऑफ कोस इनवर्स, तो वो तो कैंसिल हो जाएगा और कोस इनवर्स में आ जाएगा one upon one plus x की पावर सिक्स, है ना, ठीक है, ये आएगा ना, minus sine t, sine t की जगह पे हम रख देंगे x cube upon root one plus x cube, है ना, तो ये बेसिकली आ जाएगा। यहां से अगर मैं एलसीएम ले लेता हूँ रूट वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, तो ये आ जाएगा ई की पावर में tan inverse x cube minus का एक्स क्यूब अपॉन में रूट वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, ये आएगा, है ना, फाइनली, ठीक है। अब यहां पे ध्यान से देखोगे तो यही चीज यहां पर भी लिखी हुई है, पर एक्सपोनेंशियल ई की पावर में लिखी हुई है ना, तो अब ध्यान से देखना, अगर मैं यहाँ पे इसका सॉल्यूशन निकालूं तो क्या आ जाएगा, y ऑफ ई की पावर दिस, है ना, ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर लिख लेंगे यहाँ पर, ये I F है अपना, है ना, बराबर राइट हैंड साइड है ना, जो कि टू एक्स लिखा हुआ है, इंटू ई की पावर में, ध्यान से देखो ये और ये चीज में माइनस का फर्क है, तो अगर ये ई के पावर माइनस का पी लिखा हुआ है तो ई के पावर पी लिखा हुआ है, ठीक है, ये ई के पावर माइनस पी और ये ई के पावर पी है, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा ना, और कैंसिल होते ही यहाँ पर आ जाएगा वन और dx, ठीक है। तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का सी, ठीक है, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का सी। अब ये ओरिजिन से पास कर रहा है, अब ओरिजिन से पास कर रहा है तो x और y दोनों जीरो जाएंगे, तो y तो जीरो जाएगा तो ये तो पूरा जीरो हो गया, x भी जीरो हो जाएगा तो c क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। और y ऑफ वन आपसे पूछा है तो x की जगह वन रखना है बस ओनली, है ना। तो यहाँ पे देखो ये आ जाएगा y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर एक्स स्क्वायर, तो y बराबर आ जाएगा x square upon integrating factor. तो अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पर x की जगह पे वन रख देना है, तो ये आ जाएगा वन अपॉन में, यहाँ पे इसमें भी वन रख दो, तो tan inverse one pi by four minus का वन अपॉन में one plus one root two है ना, तो वन पाई बाई फोर माइनस का वन अपॉन में रूट टू, तो e की पावर में ये ऊपर चला जाएगा तो आ जाएगा e की पावर में, ठीक है, वन माइनस का पाई बाई फोर अपॉन में रूट टू। अब ऐसा कुछ देख लो सॉल्यूशन कौन सा है, फोर माइनस का pi upon four root two, second वाला ऑप्शन करेक्ट नजर आ रहा है ना, सेकंड ही आंसर हो जाएगा भाई अपना, ठीक है। तो भाई इसके अंदर कैलकुलेशन थोड़ी सी थी, पर अगर हम आराम से धैर्य रख के कैलकुलेशन को सोल्व करेंगे तो बन जाएगा भाई ना, ठीक है। चलिए इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है the solution of the differential equation this is, है ना, ठीक है। तो भाई देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी तो ये तो डायरेक्टली होमोजीनियस दे रखा है अपने को, देखो डिग्री सेम है, x square y square x square y square, degree same है तो होमोजीनियस है। अब यहां से हम क्या करेंगे ना, y को रख देंगे we x के बराबर, तो यहां से हमारा dy by D x बराबर हो जाता है v plus x d v by d x के बराबर।
ठीक है, और dy by D x की जगह रख देंगे v plus x d v by d x, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस, y की जगह we x रख देंगे तो एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो one plus three v square upon में थ्री प्लस वी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। Y we इधर चला जाएगा तो x d v by d x बराबर आ जाएगा minus common one plus three v square plus का थ्री वी प्लस का वी क्यूब ये आ जाएगा, और अपॉन में थ्री प्लस वी का होल स्क्वायर, ठीक है, थ्री प्लस वी स्क्वायर है ना, सॉरी। अब यहाँ पे वेरिएबल सेपरेट कर देंगे, ये इधर चला गया तो थ्री प्लस वी स्क्वायर, अच्छा माइनस साइन भी है ना साथ में, और अपॉन में ये क्या लिखा हुआ है वन प्लस वी का होल क्यूब लिखा हुआ है, ठीक है, डी वी बराबर माइनस का डी एक्स अपॉन में एक्स, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पे हमें पार्शियल फ्रैक्शन से इसको सोल्व करना रहेगा, क्योंकि वन प्लस वी का होल क्यूब लिखा हुआ है, पार्शियल फ्रैक्शन लगा सकते हो, या फिर आप यहाँ पे ऊपर परफेक्ट स्क्वायर बना के भी सोल्व कर सकते हो यार, है ना, ठीक है। सॉरी माइनस हमने उधर ले लिया तो इधर माइनस हटा देंगे ना, एक साइड माइनस ले लेंगे, है ना, ठीक है। अब देखो यार इसको सोल्व करने के लिए मैंने क्या किया, वी स्क्वायर किया प्लस का टू वी किया तो माइनस का टू वी कर दूंगा मैं, और प्लस का वन किया तो माइनस का वन भी कर दूंगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू माइनस का टू भी आ जाएगा, और अपॉन में वन प्लस वी का होल क्यूब अपॉन में वन प्लस वी का होल क्यूब। देखो समझदारी से सारा काम कर लेंगे ना अपन, ठीक है। ये आपका v प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, तो v प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन में v प्लस वन का क्यूब, तो वन अपॉन में v प्लस वन आ जाएगा, है ना। अब ये जो टू माइनस का टू वी है ना, इसको भी ऐसे लिख दूंगा मैं, ध्यान देना, माइनस का टू कॉमन ले लेते हैं और मैं v प्लस वन लिख दूंगा यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, माइनस का टू जोड़ दिया, तो जोड़ दिया तो घटाऊंगा भी इसे, तो माइनस का टू जोड़ा है तो माइनस का टू घटा भी दूंगा तो आ जाएगा प्लस का फोर, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस का फोर, इसको ऐसे लिख दिया मैंने। तो जब मैं सेपरेट करूंगा ना तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का टू अपॉन में वन प्लस वी का होल स्क्वायर, और वहां पे सेपरेट करूंगा तो आ जाएगा four upon one plus v का होल क्यूब। अब बस कहानी देखो बहुत आसान हो गई ना, अब इंटीग्रेशन कर देंगे और बराबर में आपका माइनस का डी एक्स अपॉन एक्स है, अब इंटीग्रेट करने में आसानी हो जाएगी भाई, है ना, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे क्यूब आएगा, ठीक है। अब देखो यार यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा L N V plus one, इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा माइनस का सॉरी वन वन अपॉन में टू वन प्लस वी और इसका आ जाएगा माइनस का टू अपॉन सॉरी यहाँ पर आ जाएगा वन प्लस वी का होल क्यूब है ना, माइनस का माइनस का थ्री है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का two upon one plus v का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आएगा और बराबर में माइनस का एल एन एक्स और प्लस का सी आएगा, ठीक है, ये आएगी कहानी है ना। अब y ऑफ वन बराबर जीरो दे रखा है, अब देखिए यार है ना, इसमें y ऑफ वन बराबर जीरो है तो बस इसमें y v की जगह पे y बाई एक्स रख देते हैं यहाँ पर, है ना, v की जगह y बाई एक्स रख देंगे इसमें, तो इसमें इसको इधर ले आओ तो ये आ जाएगा l n y by x plus का वन अपॉन इंटू में एक्स है ना, प्लस का इसमें भी y बाई एक्स रख देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स अपॉन में एक्स प्लस वाई, इसमें y बाई एक्स रख देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर अपॉन में y प्लस एक्स का होल स्क्वायर बराबर में c, ठीक है। तो ये तो l n x plus y हो गया ना, l n x plus y हो गया। अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पे y ऑफ वन बराबर जीरो देखा है आपको, तो l n x plus y में अगर आप यहाँ पे ये ध्यान देना, ये आपका l n x plus y लिखा हुआ है। अब आपको y ऑफ वन बराबर जीरो देखा है तो x की जगह वन और y की जगह जीरो रख देंगे, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा एल एन वन जीरो जाएगा, x की जगह वन और y की जगह जीरो रख देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस का, यहाँ पर आ जाएगा देखो x की जगह वन और y की जगह जीरो रख देंगे तो माइनस का टू, तो इसका ना c तो जीरो आ गया ना आपका, सीधा सीधा c जीरो आ गया, तो बस फंक्शन क्या बन गया आपका, यही l n x plus y minus का, इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं भाई ना, टू एक्स कॉमन ले लो यार, एलसीएम ले लेंगे तो एक्स प्लस वाई माइनस का एक्स, तो टू एक्स वाई हो जाएगा, टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। तो बस आपको ध्यान रखना है, इसका हो जाएगा l n x plus y और प्लस का two x plus y, two x y upon x plus y का whole square. Second option correct नजर आ रहा है ना, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है let y is equal to y of x be the solution of the differential equation three y square minus five x square y d x plus two x into x square minus y square d y is equal to zero such that y of one is equal to one, then y of two का whole cube minus twelve y of two का मोड इज इक्वल टू, ठीक है, ये हमसे पूछा गया है भैया ना। तो फर्स्टली हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या ये वेरिएबल सेपरेबल से हो जाएगा, तो आंसर इज नहीं होगा। क्या ये होमोजेनियस है, तो बिल्कुल नजर आ रहा है होमोजेनियस है भाई। देखो कैसे, एक दो और तीन डिग्री, एक दो तीन डिग्री, यहाँ पे भी एक दो तीन डिग्री, यहाँ पे तीन डिग्री है, तो इसका ना होमोजेनियस हो जाएगा। तो डी वाई बाई डी निकाल लो आप, है ना, आ, उसको उधर लेके जाएंगे माइनस में जाएगा और यहाँ पे आ, वो जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री वाई स्क्वायर ठीक है, इंटू में y अपॉन में यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स इंटू में एक्स स्क्वायर माइनस का y square is equal to d y by d x, ठीक है, ये आएगा ना। अब इसमें अगर हम देखो यार, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिखना चाहो तो लिख सकते हो। ये अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये लिखा हुआ है five x square y minus का थ्री वाई क्यूब अपॉन में टू एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। अब बस इसको क्या करना है ना, अब वही जो हम जनरली करते हैं, y is equal to v x रख देंगे यहाँ पर, तो यहाँ से आ जाएगा d y by d x बराबर v plus x d v by d x, यहाँ पे रख देंगे, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा v plus x d v by d x बराबर फाइव, y की जगह we x आ जाएगा तो यहाँ यहाँ पे आ जाएगा एक्स क्यूब, है ना। आ, तो फाइव वी माइनस का थ्री वी क्यूब अपॉन में टू माइनस का टू वी स्क्वायर, ये आएगा, है ना, ठीक है। फाइव वी माइनस का थ्री वी क्यूब अपॉन में टू माइनस का टू वी स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से x d v by d x निकाल लेते हैं, तो x d v by d x क्या आ जाएगा अपने पास में, इसमें माइनस का y कर देंगे तो फाइव वी माइनस का थ्री वी क्यूब और माइनस का वी आएगा ना, तो माइनस का टू वी और प्लस का टू वी क्यूब, ठीक है। सोल्व कर लेते हैं यार, है ना। उधर ले जाएंगे तो टू कॉमन ले लेंगे, वन माइनस का वी स्क्वायर अपॉन में, देखो इसको भी सोल्व करेंगे तो थ्री वी आएगा, ठीक है, और यहाँ पे आएगा अपॉन में थ्री वी माइनस का v cube, three v minus का वी क्यूब आ जाएगा यार, है ना, ठीक है। और यहाँ पे डी वी और बराबर में आ जाएगा डी एक्स अपॉन में एक्स, है ना। अब इंटीग्रेशन करेंगे यार, है ना। देखो यार इसमें क्या है ना, इसमें कमाल की बात यह है कि जब आप इसका इसको टी मान लेते हो तो थ्री वी माइनस का वी क्यूब को अगर आप मान लेते हो टी के बराबर, ठीक है, तो यहाँ से थ्री माइनस का three v square d v बराबर हो जाता है डी टी के, ठीक है। तो थ्री कॉमन ले लोगे तो वन माइनस का, अच्छा वन माइनस का वी स्क्वायर डी वी बराबर आ जाएगा डी टी, तो इसका मतलब one minus v square d v कितना आ जाएगा डी टी बाई थ्री, है ना। तो डी टी बाई थ्री ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा t is, uh, is equal to d x upon x, है ना। तो देखो यार कहानी है, देखो टू बाई थ्री ये आ जाएगा एल एन टी, और टी की जगह हम रख देंगे थ्री वी माइनस का वी क्यूब, और एल एन एक्स प्लस सी आएगा जिसको हम एल एन के एक्स या सी एक्स लिख सकते हैं, क्या फर्क पड़ता है ना, ठीक है। अब यहाँ से देखो यार आगे की कहानी में कुछ लिखा हुआ है अपने पास में, वो है वाई ऑफ वन बराबर वन दे रखा है। तो यहाँ पे, अ, पहले हम क्या कर लेते हैं, v की जगह पे y बाई एक्स रख देते हैं, v की जगह y बाई एक्स रख देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा two by three L N three y by x minus का y cube upon x cube, तो three y x square minus का वाई क्यूब अपॉन में एक्स क्यूब है ना, ये आएगा, ठीक है, और बराबर में एल एन के एक्स है। अब यहाँ पे ना अपने को देखो y ऑफ वन बराबर वन दे रखा है, अच्छा एल एन से एल एन काट सकते हैं ना, बिल्कुल काट सकते हैं यार, है ना, तो उसका फायदा मिलेगा, अभी अभी बताऊंगा मैं आपको उसका फायदा कैसे मिलेगा, राइट। अब देखो यहाँ पे y ऑफ वन बराबर वन दे रखा है, तो x की जगह वन और y की जगह वन रख दो, तो कितना जाएगा two by three L N, यहाँ पर आ जाएगा थ्री माइनस का वन अपॉन में वन है ना, बराबर एल एन के एल एन क्या आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ गया, अ, यहाँ से आएगा एल एन टू है ना, और एल एन टू की पावर यहाँ पर आ जाएगा टू बाई थ्री है ना, टू की power two by three is equal to L N K है ना, के आ जाएगा बेसिकली टू की पावर टू बाई थ्री, टू की पावर टू बाई थ्री आ गया। अब हमें क्या करना है ना, वाई ऑफ टू का क्यूब और माइनस का twelve of y of two करना है ना, तो अब हम क्या करेंगे ना, एक्स की जगह पे टू रख देंगे, इसी पिक्चर में एक्स की जगह पे टू रख देंगे, तो एक्स के टू रख देंगे तो वहां से वाई ऑफ टू निकल कर आ जाएगा। और मैंने जैसे बताया एल एन से एल एन काटोगे तो यही फॉर्मेशन राइट मिल जाएगी अपने को, ठीक है। तो यहाँ से जो आंसर आएगा ना वो देख लेते हैं अपन, यहाँ से जो आंसर आएगा वो तीसरा ऑप्शन आएगा थर्टी टू रूट टू के बराबर, ठीक है। बस आपको सिंप्लीफाई कर लेना है इसको, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, if y is equal to y of x is the solution curve of the differential equation dt by dx plus y tan x is equal to x sec x, x is between 0 and pi by 3, y of 0 is equal to 1, then y of pi by 6 is equal to, ठीक है। चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसको। Y ऑफ जीरो बराबर वन दे रखा है, y of pi by six पूछा है और ये दे रखा है अपने को, राइट। तो इसको सोल्व करने के लिए यार देखो, ये तो डायरेक्टली लिखा हुआ है, अरे ये तो डायरेक्टली लिखा हुआ है d t by d x plus का y tan x एक सेकेंड है ना, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पर आएगा d y by d x है ना, d y by d x plus का वाई टेन एक्स बराबर यहाँ पर है एक्स सेक एक्स, ठीक है। अब देखो यार आसान क्वेश्चन है बेसिकली, ये तो लीनियर Differential Equation दे रखा है ऑलरेडी, है ना, तो आप तो बस इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लोगे, ई की पावर में इंटीग्रेशन टेन एक्स, तो टेन एक्स का हो जाता है एल एन सेक एक्स, है ना, और एल एन सेक एक्स का यहाँ पे आ जाएगा सेक एक्स, तो काम बन गया ना अपना, है ना। तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर x इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर और sorry right hand side into integrating factor, तो सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। अब बस यार यहाँ पे देखो इसका इंटीग्रेशन ज़्यादा आसान है, तो ये फर्स्ट हो जाएगा, तो फर्स्ट को रखेंगे एज it is, second का इंटीग्रेशन करेंगे टेन एक्स माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन तो वापस से वन हो जाएगा इसका तो, और सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन तो हमें पता है टेन टेन एक्स आ जाएगा, और टेन एक्स का इंटीग्रेशन जानते हैं सेक एक्स आ जाएगा एल एन, है ना। कुछ भी करो लास्ट में प्लस का सी लगाना मत भूलना भाई, है ना, कहीं पे भूल जाओ पर लास्ट में प्लस का सी मत भूल जाना, है ना, ठीक है। अब यार कहानी देखो थोड़ा सा अब सिंपल हो गई ना, अब हमें क्या करना है, सोल्व कर लेना है इसको, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से y ऑफ जीरो अपने को वन दे रखा है, तो x की जगह जीरो रख दो, y की जगह वन रख दो, तो ये तो आ जाएगा वन। सेक जीरो क्या होता है, वन ही होता है ना। X ये तो जीरो जाएगा, माइनस का एल एन वन ये भी जीरो जाएगा, ठीक है, और प्लस का सी, तो सी की वैल्यू वन आ गई ना यहाँ पर डायरेक्टली, सी की वैल्यू वन आ गई। अब अपने से पूछा y of pi by six, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ना, y इक्वल टू, अगर हम देखें यहाँ से तो ये लिखा हुआ है x साइन एक्स माइनस का cos x l n sec x, अच्छा इसको प्लस का एल एन कोस एक्स भी बोल सकते हैं ना, और प्लस का वन आया था तो वो तो कोस एक्स हो जाएगा। अब आप बस साइन एक्स कोस एक्स सब में पाई बाई सिक्स रख दो ना, वाई और पाई बाई सिक्स आ जाएगा यहाँ से, कितना आएगा pi by six into one by two plus root three by two into में l n root three by two, अच्छा root three by two common ले लेंगे ना यहाँ पर, तो यहाँ पर e root three by two हो जाएगा, क्योंकि वन को हम एल एन ई लिख देंगे तो मल्टीप्लाई हो जाता है ना, e root three by two हो जाएगा। अब देख लो यार ऐसा कौन सा ऑप्शन परफेक्टली मैच कर रहा है, pi by twelve plus root three by two l n e root three by two है ना।
आ, अच्छा माइनस का लेके रखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा, अच्छा माइनस अगर रहेगा तो वहाँ पे आ जाएगा टू बाई रूट सी है ना, तो two by root C E हो सकता है ये माइनस वाले के साथ में, ये वाला जो ऑप्शन है ना वो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा क्योंकि माइनस साइन अगर हम लेके चलते हैं तो ये यहाँ पे पावर में आ जाएगा ना माइनस वन, ठीक है, तो फिर ये चेंज हो जाएगा, इंटरचेंज हो जाएगा, तो माइनस साइन के साथ में तो वो बिल्कुल करेक्ट है। Fourth is the correct answer, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, है ना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, let alpha of x is equal to exponential x की पावर बीटा वाई की power gamma be the solution of differential equation two x square y d y minus one minus x y square d x is equal to zero, ठीक है। X x is greater than zero, y of two is equal to root l n two, then alpha plus beta minus का गामा, ठीक है। ये हमारे पास में है क्वेश्चन, ठीक है। तो बस अब इसकी शुरुआत कर देंगे ना अपन, है ना। ये अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये लिखा हुआ है two x square y d y minus अच्छा बराबर में वन माइनस का x y square d x. अब आप खुद से क्वेश्चन करो, क्या वेरिएबल सेपरेबल का होगा, क्या हम वेरिएबल सेपरेट कर पा रहे हैं? तो आंसर is नहीं, नहीं कर पा रहे हैं वेरिएबल सेपरेट, है ना, ठीक है। वेरिएबल सेपरेट तो नहीं हो पा रहा भैया ना यहाँ पर। होमोजेनियस का है नहीं है होमोजेनियस का भी यार, तो इसका मतलब क्या बचा अपने पास में, लीनियर Differential Equation, है ना। अब एल डी ही हमें सोचना है यहाँ पर, एल डी ई हमें यहाँ पर सोचना रहेगा, ठीक है। आ, अगर देखो d y by d x को सोचे अपन यहाँ पर, तो यहाँ पे आ, अगर मैं एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दूँ तो टू वाई है ना बराबर आ जाएगा one by x square minus का वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स, ठीक है।
ये आएगा यहाँ पर, है ना। अगर मैं एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा टू वाई और यहाँ पर आ जाएगा वन बाई एक्स स्क्वायर और यहाँ पर आ जाएगा वाई स्क्वायर बाई एक्स, है ना। अब यार यहाँ से अगर हम देखो ध्यान से two y d y by d x और प्लस में वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स बराबर कितना है, वन बाई एक्स स्क्वायर है। कहानी कुछ क्लियर हो रही है? देखो अब यहाँ पे ना अगर मैं वाई स्क्वायर को जेड मान लेता हूँ या टी मान लेता हूँ तो यहाँ से देखो two y d y by d x बराबर हो जाएगा d t by d x, ठीक है। देखो यहाँ पे ये d t by d x बन गया और ये आपका क्या हो गया, टी बन गया, टी बाई एक्स और वन बाई एक्स स्क्वायर। देखो थोड़ा सा आप देखो आपको आसान लग रहा होगा अब तो। अब देखो लीनियर Differential Equation है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना आ जाएगा, ई की पावर में integration one by x d x आ जाएगा और इसका क्या हो जाएगा, ई की पावर एल एन एक्स हो जाएगा। और अगर इसको सोल्व करें तो ये तो एक्स ही आ गया ना आपका, ठीक है। ये एक्स आ गया तो यहाँ से आ जाएगा t into integrating factor is equal to right hand side जो कि वन बाई एक्स स्क्वायर है इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, कट जाएगा यहाँ से, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स इंटू टी, टी की जगह तो वाई स्क्वायर रख देंगे बराबर वन बाई एक्स का हो जाएगा एल एन एक्स और प्लस का सी। अब आपसे जो पूछे ना वो निकाल सकते हैं यहाँ से, है ना, ठीक है। अब आपसे जो भी पूछेगा वो यहाँ से निकाल सकते हैं, है ना। देखो पहला है वाई ऑफ टू दे रखा है अपने को root L N two, y of two बराबर रूट एल एन टू दे रखा है, तो आप क्या करो यहाँ पे एक्स की जगह टू रख दो और वाई की जगह रूट एल एन टू रख दो, तो यहाँ से आ जाएगा टू रूट एल एन टू का स्क्वायर करेंगे तो एल एन टू बराबर एल एन टू और प्लस का सी, तो सी की वैल्यू कितनी आएगी, एल एन टू के बराबर आ गई, तो यहाँ से आ गया एक्स वाई स्क्वायर बराबर एल एन टू एक्स आ गया, ठीक है, एल एन टू एक्स आ गया। और यहाँ से अगर हम निकालें ना तो टू एक्स बराबर आ गया ई की पावर एक्स वाई स्क्वायर। अब देखो एक्स की पावर वन है और वाई की पावर टू है ना, तो बीटा बराबर यहाँ से कंपेयर करेंगे तो वन है, गामा बराबर यहाँ पर टू है और अल्फा बराबर यहाँ पर टू है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा तो two plus one three minus का टू करेंगे तो वन ही आ जाएगा। सेकंड वाला जो ऑप्शन है ना वो करेक्ट आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है बेटा। सेकंड वाला जो आंसर है ना वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा यार, है ना, ठीक है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the solution curve f of x comma y equal to zero of the differential equation one plus l n x d x by d y minus x l n x e की power y x greater than zero passes through the point one comma zero and alpha comma two, then alpha to the power alpha is equal to, ठीक है। यहाँ पे हमें एक इक्वेशन दे रखी है, Differential Equation, ठीक है। बोला हुआ है कि इसका जो सॉल्यूशन है ना पास कर रहा है वन कोमा जीरो से और अल्फा कोमा टू से, ठीक है। चलिए फटाफट से देख लेते हैं। One plus l n x D d x upon d y minus का एक्स एल एन एक्स बराबर ई की पावर वाई है ना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम फंक्शन की बात करें तो x एल एन एक्स और one plus l n x है, तो one plus l n x को हम यहाँ पर एल एन ई एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। पहले तो हम देखते हैं वेरिएबल सेपरेबल से हो रहा है काम यहाँ पर, तो आंसर इज नहीं हो रहा है भैया ना। यहाँ पे one plus l n x और x l n x l n x है, तो अगर मैं यहाँ पे वेरिएबल सेपरेट करना चाहूँगा तो यहाँ पे डी वाई के ये जो ई की पावर वाई है तो डिवाइड में यहाँ आ जाएगा, या फिर यहाँ पे x l n x divide में चला जाएगा, तो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है ना। दूसरा होमोजेनस है, तो होमोजेनस देख लेते हैं यार इसमें, है ना। तो यहाँ पे होमोजेनस भी नहीं है यार, है ना, होमोजेनस भी यहाँ पर पॉसिबल नहीं होगा। तो फिर यहाँ पे हम देखेंगे नेक्स्ट कि यहाँ पे आ, क्या लीनियर Differential Equation बन रहा है। तो एक काम कर सकते हैं अपन, अगर x एल एन एक्स को t मानते हैं तो देखो इसका डिफरेंस कितना होगा, x का तो रखेंगे, x का करेंगे तो वन आ जाएगा, l n x as it is और प्लस का वन आ जाएगा, ठीक है। तो दिख रहा है आपको एल एन एक्स और प्लस का वन आ रहा है, ठीक है ना। एल एन एक्स प्लस का one d x upon d y किसके बराबर आ जाएगा, डी टी अपॉन में डी एक्स आ जाएगा। तो कुछ कहानी यहाँ से सिंपली हो रही है ना, क्योंकि यहाँ से पता चल ही गया कि लीनियर Differential Equation बदलेगा फिलहाल तो। तो हमने इसको मान लिया, इसको माना है एक्स एल एन एक्स को टी के बराबर, तो फंक्शन हमारा हो गया d t by d x minus का टी बराबर ई की पावर वाई। देखो कहानी अब देखो दिख रहा है ना, लीनियर Differential Equation है, है ना। यहाँ पे टी का फंक्शन है, यहाँ पे वाई का फंक्शन है माइनस वन, तो ई की पावर माइनस वन इसका इंटीग्रेशन कर देंगे यहाँ पर, तो यहाँ से आ जाएगा ई की पावर माइनस का वाई, और यहाँ पे t इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ये हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर है ना, तो ई की पावर माइनस का वाई बराबर ई की पावर वाई इंटू ई की पावर माइनस का वाई डी वाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये तो कट जाएगा आपका, और वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा वाई और प्लस का सी, तो t इंटू ई की पावर माइनस का वाई। अब देखो t बराबर t क्या है आपका, x एल एन एक्स बराबर आ जाएगा y इंटू ई की power y plus c into e की पावर वाई, ठीक है। ये आपका फंक्शन आ गया। अब देखो यार ये बोला हुआ है passes to the point one comma zero, तो x की जगह वन रख देंगे और y की जगह पर जीरो रख देंगे, तो ये तो जीरो जीरो जाएगा एल एन वन, यहाँ पे भी जीरो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा सी, सी बराबर क्या हो जाएगा आपका जीरो के बराबर आ जाएगा, क्योंकि ये भी जीरो ये भी जीरो है, तो जीरो बराबर जीरो होने के लिए इसको भी जीरो होना पड़ेगा, तो सी बराबर जीरो आ गया। तो फंक्शन आपका जो है ना वो आ गया एक्स एल एन एक्स बराबर वाई इंटू ई की पावर वाई। अब देखो यहाँ पे अल्फा कोमा टू, तो एक्स की जगह अल्फा रख देंगे, अल्फा एल एन अल्फा और y की जगह पे टू रख देंगे तो टू इंटू ई की पावर टू, ठीक है। अब यहाँ से पावर में चला जाएगा तो एल एन अल्फा की पावर अल्फा, तो अल्फा की पावर अल्फा आ जाएगा ई की पावर टू ई स्क्वायर। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, पहला ही ऑप्शन शायद करेक्ट नजर आ रहा है ना, तो पहला ही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं यार बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है let y is equal to y of x be a solution curve of the differential equation one minus x square y square dx is equal to y dx plus x dy. If the line x equal to 1 intersect the curve y is equal to y of x at y बराबर 2 and the line x बराबर 2 intersect the curve y is equal to y of x at y equal to alpha, then a value of alpha is, है ना। तो सिंपल क्वेश्चन है यहाँ पर भी भाई, अगर हम बात करें तो ये लैंग्वेज सिंपल है भाई। ऐसा बोला है कि x equal to one intersect करेगा y बराबर टू, मतलब एक point जो वन कोमा टू है ना वो इस कर्व के ऊपर लाई कर रहा है। दूसरा point है आपका टू कोमा अल्फा, ठीक है। तो भाई पहले हम इसको सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस का एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है, डी एक्स बराबर आ जाएगा डी एक्स वाई के, ठीक है, डी एक्स वाई के बराबर जाएगा, है ना। और यहां से अगर हम डी एक्स निकालें तो वो आ जाएगा डी एक्स वाई अपॉन में वन माइनस एक्स वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है बेटा ना। तो और यहां से अब देखो कहानी आपको समझ में आ रही है ना। अगर हम यहां से बात करें तो एक्स वाई को अगर आप जेड सोचते हो फिलहाल के लिए, तो ये क्या लिखा हुआ है, d z upon one minus z square लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, डी जेड अपॉन में वन माइनस जेड स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है बेटा, d z upon one minus का जेड स्क्वायर। अब इसका तो डायरेक्टली इंटीग्रेशन लिख सकते हैं ना अपन, ठीक है, इसका डायरेक्टली इंटीग्रेशन लिख सकते हैं one by two L N one minus x upon one plus x होता है, ठीक है। तो यहाँ पे डी एक्स, अब इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं अपन, है ना, डायरेक्टली, ठीक है। तो one by two sorry x बराबर one by two L N one plus x y upon में वन माइनस एक्स वाई, यह आ जाएगा, क्या जाएगा, one by two L N one plus x y upon में वन माइनस एक्स वाई आ जाएगा और प्लस का सी भी आ जाएगा साथ में, ठीक है। किसी को लगता है कि नहीं कैसे अब अब इसको अपने को डायरेक्टली भी करना है तो कैसे कर सकते हैं, इसके फैक्टर कर दो one minus x into one plus x, one minus x into one plus one plus x करोगे तो वहां से a upon one minus x और plus b upon one plus x से भी आप इसको निकाल सकते हो भैया ना, दोनों से आप पॉसिबली आप इसको निकाल सकते हो, ठीक है। यहाँ से कितना आ गया, आ, अगर हम इसको बात करें तो सी एक्स बराबर आ गया two L N one plus x y upon one minus x y. आगे बोला है कि एक्स अगर वन है तो वाई टू है, रख दो पिक्चर के अंदर एक्स की जगह वन, तो वन प्लस टू अपॉन में वन माइनस का टू, ठीक है। और यहाँ से c कितना आ गया, c आ गया यहाँ पर वन माइनस का एल एन रूट थ्री है ना, तो वन माइनस का एल एन रूट थ्री, जिसको एल एन ई माइनस का एल एन रूट थ्री भी बोल सकते हैं, तो ई अपॉन रूट थ्री, सी बराबर आ गया L N E upon root three है ना, ठीक है। और यहाँ पे अगर टू एलसीएम ले ले, टू इधर ले जाते हैं तो टू एक्स बराबर आ जाएगा ना, है ना। और यहाँ पे ये एल एन आ जाएगा टू, टू के साथ में, तो L N E square upon three है ना, तो ई स्क्वायर अपॉन में three, one plus x y upon में वन माइनस एक्स वाई। अब आपको आसानी रहेगी। अब देखो कैसे आसानी रहेगी। अब अगला है x बराबर टू पर इंटरसेक्ट कर रहा है, तो y बराबर अल्फा पे भी इंटरसेक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा two into two is equal to L N E square है ना। अब आप बस यहाँ पे रखोगे वन प्लस एक्स की जगह टू रख रहे हो ना यहाँ पर, तो one plus two y upon में वन माइनस का टू वाई, ठीक है। सोल्व करने के लिए इधर चला जाएगा ई की पावर फोर बराबर ई स्क्वायर अपॉन में थ्री। अब एल वाई की जगह अल्फा रख दोगे, one plus two alpha upon में वन माइनस का टू अल्फा, ठीक है। यहाँ पे आ, मोड का ध्यान रखना है ना, मोड का जरूर ध्यान रखना, यहाँ पे मोड रहेगा अभी भी, है ना। अब ई स्क्वायर से ई की पावर फोर कट जाएगा, ई स्क्वायर आ जाएगा, थ्री ई स्क्वायर आ जाएगा, और थ्री स्क्वायर आ जाएगा तो वन माइनस का थ्री स्क्वायर अपॉन में one plus three square into में टू आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे one plus three square sorry one plus three E square upon में twice of E three square E three E square minus one आएगा। सेकंड वाला जो ऑप्शन है ना यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा अगर आप इसको सिंप्लीफाई करते हो, ठीक है। यहाँ से आप प्लस माइनस का जो कॉन्सेप्ट है वो जरूर ध्यान रखना। अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए, अल्फा की जो भी वैल्यू आएगी वो पॉजिटिव आएगी, ये ध्यान रखना। या अल्फा की वैल्यू जो भी आएगी वो नेगेटिव भी आ सकती है, क्लियर है बेटा। पर मोड यहाँ पर ध्यान रखना, मोड आएगा, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। तो सेकंड वाला जो ऑप्शन यहाँ पे वन प्लस थ्री स्क्वायर और अपॉन में twice of three square minus one, बिल्कुल करेक्ट आ जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Let y of uh, y is equal to y of x be the solution of the differential equation dy by dx plus five upon x into x की power five plus one y is equal to x uh, x to the power five plus one का whole square upon x to the power seven, where x is greater than zero. If y of one is equal to two then y of two is equal to, ठीक है, y of one अपने को टू दे रखा है, y of टू अपने से पूछा गया है, ठीक है। अब आप देखो तो ध्यान से, तो ये तो डायरेक्टली क्या लिखा हुआ है, लीनियर Differential Equation लिखा हुआ है, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेंगे यार। यहाँ से आ जाएगा e की पावर में five upon x into x की पावर फाइव प्लस वन है ना, ठीक है, फाइव अपॉन में x इंटू एक्स की पावर फाइव प्लस वन दे रखा है, ठीक है। और यहाँ से इसको सोल्व करने के लिए हम एक्स की पावर फाइव कॉमन ले लेंगे, तो बाहर आ जाएगा फाइव अपॉन एक्स की पावर सिक्स और वन प्लस वन अपॉन में एक्स की पावर फाइव। अब आप समझ गए, इसको टी मान लेंगे तो ये आपका डी टी में बदल जाएगा, है ना। तो फाइनली जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर में मिलेगा वो देख लेते हैं हम यहाँ पर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर में मिलेगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर, है ना, एक्स स्क्वायर अपॉन में सॉरी एक्स की पावर फाइव अपॉन में वन प्लस एक्स की पावर फाइव, है ना। तो यहाँ पे मिलेगा एक्स की पावर फाइव अपॉन में वन प्लस एक्स की पावर फाइव, है ना। तो ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर मिलेगा। ये कब मिलेगा, जब आप इसको टी मान लोगे तो ये टी हो जाएगा, ये dt हो जाएगा, तो dt अपॉन टी क्या हो जाएगा, एल एन टी हो जाएगा, और एल एन टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा टी, है ना। तो ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया। अब तो बस आपको क्या करना रखना है यहाँ पर, तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर right hand side into integrating factor, ये कट गया आपका, है ना। एक्स आर फाइव से एक्स आर सेवन टू टाइम्स कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर, इसका इंटीग्रेशन करना मान ही आसान है, कैसे, तो सेपरेट कर दो, तो एक्स क्यूब और प्लस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर है, ठीक है। एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर फोर अपॉन में फोर, इसका हो जाएगा माइनस का वन बाई एक्स और प्लस का सी, तो यहाँ पे आ जाएगा वाई इंटू एक्स स्क्वायर फाइव अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर फाइव, है ना। अब यहाँ पे देखो वाई ऑफ वन बराबर टू देखा है, तो एक्स के वन रख दो, तो यहाँ पे आ जाएगा वाई अपॉन में टू बराबर एक्स के वन रख दो, तो वन बाई फोर माइनस का वन और प्लस का सी, सोल्व कर लो इसको। अच्छा वाई की जगह टू रख दो ना, टू से टू कट गया है ना, ये तो वन हो गया आपका, और वन और प्लस का वन टू माइनस का वन बाई फोर आपका सी है ना, तो सी सोल्व कर लेंगे तो फोर टू जा एट माइनस का one seven by four, seven by four आपका सी आ जाएगा। सी बराबर सेवन बाई फोर आ गया, तो वाई टू निकाल सकते हैं अब तो, वाई टू में एक्स के टू रख देंगे, है ना, एक्स के टू रख देंगे तो आ जाएगा, यहाँ से इसको सोल्व कर लेंगे, कैलकुलेशन थोड़ी सी लेंदी आएगी, सोल्व कर लेंगे और आंसर निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा तीसरा option six ninety three upon one twenty eight. मैं इसकी कैलकुलेशन चेक कर लेता हूँ एक बार, यहाँ पर आएगा six ninety three upon one twenty eight, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला है let y is equal to y of x, y is greater than zero, be a solution curve of the differential equation one plus x square dy is equal to y into x minus y dx, है ना, y into x minus y dx, ठीक है। If y of zero equal to one and y of two root two is equal to beta है ना, y of two is equal to <clears throat> तो इसको सोल्व करेंगे पहले ना, d y one plus square से डिवाइड कर दे इसको, तो वाई एक्स अपॉन में one plus x square minus y square upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब पहले हम देखते हैं, देखो हर चीज़ में ये देखा करो क्या ये वेरिएबल सेपरेबल से हो जाएगा, तो नहीं हो पा रहा क्योंकि हम सेपरेट ही नहीं कर पा रहे वन प्लस स्क्वायर को भी, राइट। तो यहाँ पे वेरिएबल सेपरेबल से तो नहीं होगा, राइट। क्या ये होमोजीनियस का क्वेश्चन है, तो आंसर इज नहीं, होमोजीनियस का भी नहीं है। होमोजीनियस होने के लिए डिग्री सेम होनी चाहिए, टू है यहाँ पे वन भी आ रही है ना, जीरो डिग्री है ना, तो ये होमोजीनियस का भी नहीं है। अब फाइनली हमें यहाँ पे इसको लीनियर में कन्वर्ट करना है। लीनियर के लिए हमें यहाँ पर x में अगर देखा जाए तो फंक्शन है, तो y हमें लीनियर चाहिए, तो y लीनियर हमें मिल नहीं रहा, तो उसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा ट्रिक करना पड़ेगा, ट्रिक ही लगाना पड़ेगा। तो y स्क्वायर से अगर डिवाइड कर दे तो वन अपॉन वाई स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर कितना जाएगा माइनस का वन, अगर यहाँ पे वाई स्क्वायर से डिवाइड किया अपन ने तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई वाई, तो one by y x upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर है ना। अच्छा यहाँ पे वन बाई वाई आएगा और अगर इधर लेकर आएंगे तो माइनस का वन बाई वाई हो जाएगा ना, तो ये तो आ जाएगा आपका माइनस का वन बाई वाई और बराबर में माइनस का वन अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ठीक है बेटा, भाई वाई स्क्वायर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे वन बाई वाई आएगा और इसको इधर लेकर आएंगे तो माइनस का वन बाई वाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखो यार, यहाँ पे माइनस का वन बाई वाई को अगर हम टी मान लेते हैं तो यहाँ से वन बाई वाई स्क्वायर, ठीक है, d y by d t, d y by d x आ जाएगा d t by d x के ना, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा d t by d x, ये आ जाएगा प्लस का टी अपॉन में टी इंटू में x upon one plus x square is equal to minus one upon one plus x square. अब देखो आपकी कहानी आसान हो गई। अब आपको डायरेक्ट दिख रहा होगा कि ये हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर में चला जाएगा, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है ना वो आ जाएगा यहाँ पर ई की पावर में x अपॉन में one plus x square, one plus square को टी माने तो यहाँ पे वन बाई टू, ठीक है ना भाई, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दो तो वन प्लस स्क्वायर को टी मानेंगे तो टू एक्स डी एक्स आपका डी टी में चला जाएगा, तो ये डी टी बाई टी लिखा हुआ है ना, और डी टी बाई टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ई की पावर में एल एन एल एन टी है ना, वन बाई टू ई की पावर में sorry one by two L N T, और एल एन कितना आ जाएगा वन प्लस स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का रूट है ना, ठीक है, वन प्लस एक्स स्क्वायर का रूट आ जाएगा, यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा y into integrating factor बराबर माइनस, देखो यहाँ पे वन प्लस स्क्वायर है ना, और वहाँ पे रूट वन प्लस स्क्वायर आएगा तो माइनस आ जाएगा root one plus x square, ठीक है, root one plus x square आएगा। अब एक तो है कि आपको इसको डायरेक्टली याद हो तो रख के सोल्व कर सकते हैं, एक अगर नहीं पता है तो आप इसको x को टेन थीटा मान लो, तो dx आपका हो जाएगा sec square theta d theta, तो ये आपका हो जाएगा one plus tan square theta, जो कि आज आपका हो जाएगा सेक क्यूब थीटा, और सेक क्यूब थीटा यहाँ पे आएगा, और सेक क्यूब थीटा का निकालेंगे यहाँ पे सोल्व करके, तो सेक क्यूब थीटा में सेक स्क्वायर थीटा को अलग कर देंगे, जो कि आ जाएगा one plus tan square theta, और देन उसके बाद में दोनों को सेपरेट करके सोल्व करेंगे, है ना, दोनों को सेपरेट करके सोल्व करेंगे, सेक थीटा और sec theta into tan square theta. जब वहां से सोल्व करेंगे तो फाइनली हमारे पास में आ जाएगा यहाँ पे सेक थीटा और साथ में आएगा sec theta into tan square theta. तो सेक थीटा का तो हो जाएगा L N sec theta plus tan theta, और वहां पे टेन थीटा को टी माने, सॉरी सेक थीटा को sec theta into tan theta है ना, तो सेक थीटा को टी मानेंगे तो सेक थीटा टेन थीटा आपका डी टी में चला जाएगा, ठीक है, सेक थीटा टेन थीटा आपका डी टी में चला जाएगा। वहां से सोल्व करेंगे तो फाइनली हमें जो मिलेगा वो देख लेते हैं यहाँ पर। फाइनली हमें यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पर है, सॉरी यहाँ पे रूट अपॉन में आएगा ना यार, यहाँ पे अपॉन में आएगा, ये कहानी है भाई, है ना। अब अगर x को टेन थीटा रखेंगे वहाँ पर तो one plus tan square theta sec theta हो जाएगा। अच्छा सेक थीटा का इंटीग्रेशन आएगा ना यहाँ पर तो फिर, ठीक है, तो उसका जाएगा माइनस का L N sec theta plus tan theta, ठीक है, और प्लस का सी, और सेक थीटा टेन थीटा की जगह पे हम यहाँ से एक्स रख देंगे तो फाइनली हमें जो मिलेगा वो रख ले, देख लेते हैं यहाँ पर माइनस का एल एन, यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस में रूट सेक सेक थीटा को हम लिख सकते हैं root one plus tan square theta, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, और प्लस का सी। तो ये फाइनली हमें मिलेगा माइनस का L N x root one plus x square plus one मिलेगा, ठीक है, माइनस का L N root one plus x square plus c मिलेगा। अब यहाँ से देखो वाई ऑफ जीरो बराबर वन दे रखा है, वाई ऑफ जीरो रख देंगे यहाँ पर, एक्स की जगह जीरो और वाई की जगह वन, तो यहाँ से आ जाएगा one is equal to x के जीरो रख देंगे तो एल एन वन ये भी जीरो हो जाएगा, तो सी की वैल्यू वन आ जाएगी, सी की वैल्यू वन आ गई। अब सी की वैल्यू वन आते ही हम यहाँ पर रख देंगे, सब्स्टिट्यूट कर देंगे वन को, and then y of two root two, मतलब यहाँ पर हम एक्स की जगह पे टू रूट टू रख देंगे तो वन प्लस एट नाइन, तो थ्री वाई यहाँ से आ जाएगा माइनस का एल एन, यहाँ पर आ जाएगा टू रूट टू और one plus one plus eight three, three plus two root two, प्लस का वन है ना। यहाँ से सोल्व कर लेंगे, y की वैल्यू निकाल लेंगे, है ना। अब हमसे यहाँ से पूछा है, देखो बीटा निकल गया, बीटा यहाँ पे e की पावर में लेकर जाओगे तो फाइनली हमें आंसर मिल जाएगा। अब देखो आंसर क्या आएगा वो चेक कर लेते हैं यहाँ पर। तो आंसर आएगा पहला ऑप्शन e की power three plus two root two, पहला जो ऑप्शन आएगा e की power three plus two root two यहाँ पे मिलेगा अपने को, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, है ना। ये पावर में सारे e की पावर, ये एक्सपोनेंशियल ऐसे लिख लेते हैं, एक्सपोनेंशियल ऐसे है, ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में है और ये भी मल्टीप्लाई में है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पहला ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, let y is equal to y one x and y is equal to y two x be the solution curve of the differential equation dy by dx is equal to y plus seven with initial condition y one zero बराबर जीरो, वाई टू जीरो बराबर one respectively, then the curve y is equal to y one x and y is equal to y two x intersect at, कौन से point पर, I mean two points पर होंगे या दो point पर होंगे, एक point पर होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स पर यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा। देख लेते हैं फटाफट से। D y by d x हमें दे रखा है वाई प्लस सेवन, तो आपको पहला ही कॉन्सेप्ट वेरिएबल सेपरेबल उससे समझ में आ गया होगा कि ये तो उसी का ही क्वेश्चन है ना। तो यहाँ से आ जाएगा L N y plus seven is equal to x plus का सी। अब आगे बोला हुआ है वाई वन जीरो बराबर जीरो है ना, तो एक्स की जगह जीरो वाई की जगह जीरो रख देंगे। यहाँ से आ जाएगा L N seven, L N seven, c की वैल्यू एल एन सेवन आ गई है ना, तो यहाँ से आ जाएगा L N y plus seven is equal to c की जगह कितना आ गया एल एन सेवन आ गया, तो x plus L N seven, ठीक है। और अगर हम इसको सोल्व करें तो यहाँ से y प्लस सेवन आ जाएगा e की power x into seven into e की पावर x है ना, तो y बराबर आ जाएगा सेवन ई की पावर x माइनस का सेवन, ठीक है। और इसी प्रकार से अगला है वाई टू जीरो बराबर वन है ना, तो वही चीज़ यहाँ पर भी करेंगे, y x की जगह जीरो और y की जगह वन रख देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा एल एन एट, एक्स के जीरो रख देंगे तो सी के लिए एल एन एट आ जाएगी है ना, तो एल एन, तो यहाँ से आ जाएगा y plus seven is equal to eight into e की पावर एक्स, और यहाँ से आ जाएगा y is equal to eight into e की पावर एक्स माइनस का सेवन, ठीक है। तो दो दो बेसिकली यहाँ पर आएगा, एक आएगा सेवन इंटू ई की पावर एक्स माइनस का सेवन और एक आएगा एट ई की पावर एक्स माइनस का सेवन। अब हम देखेंगे कि कितनी जगह पे कट करेगा, तो इन दोनों को इक्वेट कर दो, पता चल जाएगा। सेवन इंटू ई की पावर एक्स माइनस का सेवन बराबर कर दो एट इंटू ई की पावर एक्स माइनस का सेवन के, सेवन से सेवन कट गया। क्या यहाँ से कोई सॉल्यूशन मिलेगा? तो आंसर इज नहीं मिलेगा, क्योंकि सेवन ई की पावर एक्स और एट ई की पावर एक्स बराबर ही नहीं होगा, है ना, तो कोई point ही नहीं मिलेगा, तो पहला ही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है बेटा, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है let x is equal to x of y be the solution of the differential equation twice of y plus two l n y plus two d x plus x plus four minus का twice of log l y plus two d y is equal to zero, y is greater than minus one with x into e की पावर फोर माइनस का टू बराबर वन है ना। तो भाई इस ऐसे क्वेश्चन में देखो, ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आ रहा है कि y प्लस टू है और x प्लस फोर है ना, x plus four y plus two ऐसे ही लिखा हुआ है ना। तो आप क्या करो, यहाँ पे y प्लस टू को कुछ मान लेते हैं भाई ना, y प्लस टू को अगर हम मान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, y प्लस टू को u मान लेते हैं या y प्लस टू को t मान लेते हैं ना, तो कहानी थोड़ी आसान हो जाएगी भाई ना, कहानी थोड़ी सी आसान हो जाएगी यहाँ पर। Y प्लस टू को u और x प्लस फोर को अपन v मान लेते हैं, ठीक है, y प्लस टू को u और x प्लस फोर को v मान लेते हैं। तो यहाँ से dy आपका हो जाएगा du के बराबर और यहाँ से dx बराबर आपका dv हो जाएगा, है ना। तो रख देंगे इसके अंदर, देखो टू y प्लस टू को u मान लिया था, log u dx की जगह हम रख देंगे dv plus x plus four की जगह रख देंगे v माइनस का two log l n u d u बराबर जीरो। ये है क्वेश्चन अपना, ठीक है। Two u log u d u v minus का two l n u d u बराबर जीरो। क्या हो जाएगा, two v sorry two u log u d u बराबर v माइनस का two l n u d u आ जाएगा, ठीक है, यहाँ से ही आ जाएगा अपने पास में। अब यहाँ पे देखो हम इसको सोल्व करते हैं, तो डी वी अपॉन में डी यू बराबर आ जाएगा two l n u minus का वी अपॉन में टू you log you, ठीक है, टू you log you आ जाएगा ना। अब इसको देखो सेपरेट करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा टू सॉरी टू भी कैंसिल हो जाएगा ना, वन अपॉन यू माइनस का वी अपॉन में टू you log you, ठीक है। इसको इधर लेकर आएंगे तो ये देखो अब आपका लीनियर बन गया ना, लीनियर बन गया डी वी अपॉन में डी यू, ठीक है, प्लस में वी अपॉन में टू you log you, ठीक है, और बराबर में वन बाई यू. देखो फंक्शन ऑफ यू है यहाँ पर भी और यहाँ पे फंक्शन ऑफ यू है, तो ये आ जाएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर ई की पावर में वन अपॉन में टू you log you, d u, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है ना, तो वन बाई टू तो बाहर आ जाएगा, और हम जानते हैं one by u log u, अगर मैं लॉग यू को टी मानता हूँ ना तो one by u d t में चला जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा ई की पावर में one by two L N of L N U, ठीक है। अब यहाँ पे हम जानते हैं कि ये इंटरचेंज कर जाएंगे यहाँ पर, तो ये आ जाएगा root L N U, root L N U यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा, ठीक है। अब बस यहाँ पर हमें कहानी में रख देना है इसको, ठीक है, कहानी में यहाँ पर रख देना है इसको। तो क्या होता है देखो, v into integrating factor बराबर integration root L N U into right hand side, right hand side है आपका वन बाई यू, ठीक है। अब इसको सोल्व करना है तो बहुत आसान हो जाएगा यार, इसको सोल्व करना है तो आसान है भाई, कैसे देखो एल एन यू को अगर हम जेड स्क्वायर बोलते हैं तो वन बाई, देखो एल एन यू को अगर हम जेड स्क्वायर बोलते हैं यहाँ पर, तो वन बाई यू आप और डी यू आपका हो जाएगा टू जेड डी जेड के बराबर, ठीक है। और यहाँ पे रख देंगे अगर इसको तो यहाँ पे आ जाएगा रूट एल एन यू है ना, तो इसका आ जाएगा जेड अपॉन में one by u d u आपका हो जाएगा टू जेड डी जेड, तो टू जेड स्क्वायर का इंटीग्रेशन करेंगे तो टू जेड क्यूब अपॉन में थ्री आ जाएगा, और यहाँ पे रख देंगे इसको तो two z cube, z cube कितना हो जाएगा भाई, यहाँ से जेड आ जाएगा रूट एल एन यू, तो एल एन यू की power three by two upon में थ्री प्लस का सी आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा अपना, है ना। और यहाँ से v root L N U, ठीक है। अब यहाँ से जाओ तो रूट एल एन यू से डिवाइड कर दो यार, है ना, तो उससे भी कहानी थोड़ा सा और आ, ये हो जाएगी, पर ठीक है। अब अपने को देखो आगे क्या लिखा हुआ है, एक्स ऑफ ई की पावर फोर माइनस का two is equal to one दे रखा है, तो मतलब ये आपका y की वैल्यू है ना, ठीक है, y की वैल्यू आपको e की पावर फोर माइनस का टू दे रखा है, तो यहाँ पे रख देंगे तो u बराबर आ जाएगा e की पावर फोर। तो आपको क्या करना है, u की जगह e की पावर फोर रख देना है, है ना, u की जगह e की पावर फोर रख देंगे तो एल एन ई की पावर फोर आ जाएगा फोर रूट के अंदर। अच्छा v की जगह क्या रखेंगे, यहाँ पे y की वैल्यू आपको वन दे रखी है, सॉरी x की वैल्यू वन दे रखी है, तो x की वैल्यू वन रख दो तो v की जगह कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो v की जगह फाइव रख दो यहाँ पर, तो फाइव बराबर u की जगह आपने कितना रखा, e की पावर फोर, तो फोर की पावर थ्री बाई टू करेंगे तो आ जाएगा एट, सिक्सटीन बाई थ्री प्लस का c, तो यहाँ से कितना आ गया फाइव टू ज़ा टेन और माइनस थर्टी माइनस का सिक्सटीन बाई थ्री है ना, तो फोर्टीन बाई थ्री आ जाएगा, फोर्टीन बाई थ्री आ जाएगा यहाँ से सी, सी कितना आ गया फोर्टीन बाई थ्री आ गया।
c आ गया फोर्टीन बाई थ्री। अब फोर्टीन बाई थ्री यहाँ पर हम c की जगह पे रख देंगे वापस से, तो ये c की जगह फोर्टीन बाई थ्री आ जाएगा। अब आपसे पूछा है x e की पावर नाइन माइनस का टू, तो आपको क्या करना है, u की जगह e की पावर नाइन रख देना है, तो v आप निकाल लोगे, तो v और यहाँ पे एल एन यू है ना, e की पावर नाइन, तो यहाँ पे आ जाएगा रूट नाइन जो कि आ जाएगा थ्री, और यहाँ पर जाएगा थ्री का cube twenty seven two twenty seven upon three करेंगे नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन माइन प्लस का सी फोर्टीन बाई थ्री है ना। यहाँ से v निकाल लेंगे है ना, v कितना जाएगा थ्री से डिवाइड कर देंगे इसको तो आ जाएगा v is equal to six plus का fourteen by nine, six plus का फोर्टीन बाई नाइन v में रख देंगे यहाँ पर, तो टू प्लस का फोर्टीन बाई नाइन आ जाएगा एक्स, टू प्लस का फोर्टीन बाई नाइन आ जाएगा, तो टू प्लस का फोर्टीन बाई नाइन एटीन और प्लस का fourteen twenty thirty two by nine आ जाएगा। तीसरा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा सीधा सीधा, ठीक है। हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि x और y में आप चाहो तो इसको इंटरचेंज कर सकते हो वापस से, इसको y को v को वापस से रख देना यहाँ से और y को रख देना, तो वैसा भी आप कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली u और v की वैल्यू निकाल लो यहाँ से, जो आपसे वैल्यू पूछा गया वो निकाल लो, तो आप दोनों में जैसे भी आप कंफर्टेबल लगे वैसे आप काम कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे the area enclose by the closed curve C given by the differential equation dy by dx plus x plus a upon y minus 2 बराबर 0, y of 1 is equal to 0 is 4 pi, ठीक है। Let P and Q be the points of intersection of the curve C and the y-axis. If the normals at P and Q on the curve C intersect x-axis at point R and S respectively, then the length of the line segment RS is, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको दिखने में बड़ा है पर स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे। dy by D x हमें दे रखा है x प्लस ए अपॉन में टू माइनस का y, वेरिएबल सेपरेट करेंगे तो टू माइनस का y dy बराबर आ जाएगा x प्लस का a d x. सोल्व करेंगे तो टू वाई माइनस का वाई स्क्वायर बाई टू बराबर आ जाएगा x square by two plus का ए एक्स प्लस का सी। टू मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा फोर वाई माइनस का y square equal to x square plus का टू ए एक्स और प्लस का टू सी, ठीक है। यहाँ से इक्वेशन आ जाएगी x square plus y square plus का टू ए एक्स माइनस का फोर वाई और प्लस का टू सी बराबर जीरो, ठीक है। तो ये एक सर्कल की इक्वेशन है ना, और उसका एरिया जो दे रखा है ना, आ, लिखा हुआ है the area enclose by the closed curve है ना, तो ये क्लोज कर्व है सर्कल, इसका एरिया में दे रखा है फोर पाई और वाई ऑफ वन बराबर जीरो दे रखा है। तो आप क्या करोगे, एक्स की जगह वन और वाई की जगह जीरो रख दो, तो एक्स की जगह वन और वाई की जगह जीरो, एक्स की जगह वन और वाई की जगह जीरो।
ठीक है, यहाँ पर एक बार चेक कर लेते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स, तो वहाँ से आ जाएगा, ठीक है, यहाँ से टू से करेंगे तो टू सी आ जाएगा। हम्म, अब हमें यहाँ पे क्या किया, वाई ऑफ वन है ना, एक्स की जगह वन और वाई की जगह जीरो रखा। अच्छा ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ गया, टू सी, यहाँ पे अगर हम सोल्व करें तो टू सी, टू सी बराबर आ गया माइनस का टू ए प्लस का वन, टू सी बराबर आ गया माइनस का टू ए प्लस का वन। ठीक है, एक रिलेशन तो ये आ गया, और दूसरा लिखा हुआ है कि उसका एरिया फोर पाई है। तो अब हम जानते हैं कि पाई आर स्क्वायर होता है ना, आर की वैल्यू टू दे रखी है एक तरह से, है ना, आर की वैल्यू टू है, तो अब अगर हम इसकी आर निकालें तो आर कितना होता है, जी का स्क्वायर, तो जी है यहाँ पर टू ए का square, sorry two G X होता है ना, तो ए का स्क्वायर, ठीक है, प्लस एफ का स्क्वायर, तो एफ कितना हो जाएगा यहाँ पर, वो भी टू का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, फोर आ जाएगा, ठीक है, और जी का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर माइनस का सी, तो यहाँ पे टू सी है, ये इक्वल टू है, रेडियस हमें दे रखा है टू, स्क्वायर कर देंगे ना, तो यहाँ से आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस का फोर माइनस का टू सी बराबर फोर, ठीक है, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा और ए स्क्वायर बराबर आ जाएगा टू सी, और two C is nothing but minus का टू ए प्लस वन है ना, यहाँ तो रख देंगे ए स्क्वायर प्लस का यहाँ पर आ जाएगा टू ए और प्लस का वन बराबर जीरो, तो यहाँ से आ जाएगा ए प्लस वन का होल स्क्वायर बराबर जीरो, तो यहाँ से आ जाएगा ए बराबर माइनस का वन, ए की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब ए की वैल्यू माइनस वन आ गई तो यहाँ से हम सी निकाल लेंगे, तो, तो कितना आ जाएगा, देखो माइनस का टू और प्लस का वन, माइनस का वन आ जाएगा, तो सी की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू, या फिर बोल सकते हैं टू सी की वैल्यू आ जाएगी वन के बराबर, ठीक है, टू सी के लिए वन आ गए, सर्कल की क्वेश्चन कंप्लीट हो गए ना, एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर और प्लस का टू ए एक्स है ना, तो टू ए ए ए की जगह माइनस एक्स माइनस का वन रख देंगे तो माइनस का टू एक्स माइनस का फोर वाई और प्लस का वन है ना, प्लस का वन बराबर जीरो, ये इक्वेशन ऑफ सर्कल हो गई। अब हम क्या करेंगे ना, देखो आगे यहाँ तक हमने खत्म कर लिया, आगे बोला है let P and Q be the points of intersection of the curve C and the Y axis. तो अगर वाई एक्सिस पर कट करेगा तो वहाँ पे एक्स बराबर जीरो रख देंगे, तो आप एक्स बराबर जीरो रख दो, तो ये जीरो हो जाएगा तो वाई स्क्वायर माइनस का फोर वाई और प्लस का वन बराबर जीरो है ना। रूट्स निकाल लेंगे तो four plus minus root under four square square sixteen plus का वन प्लस का four twenty, sorry b square minus का फोर इसी करेंगे ना, तो बी स्क्वायर सिक्सटीन माइनस का फोर ट्वेल्व आ जाएगा अपॉन में टू ए, ठीक है, टू ए, ए के वैल्यू वन है यहाँ पर, है ना। अब देखो फोर रूट थ्री लिखा हुआ है ना, फोर रूट थ्री लिखा हुआ है तो आ जाएगा two plus minus two root three, दो point आ गया ना, two plus minus two root three, sorry four root three है ना, four sorry root four into three है ना, तो बाहर रूट थ्री आएगा, ठीक है। तो two plus minus root three आ गया, point क्या आ गया आपका जीरो कोमा, अब देखो पी कुछ भी ले लो आप, zero comma let suppose two plus root three हो गया और क्यू आपका zero comma two minus root three हो गया, ठीक है। ये बेसिकली आपका वो हो गया point, है ना। अब यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो d y by d x जो है वो यहाँ पर हम निकालेंगे स्लोप, है ना, तो d y by d x आपका क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पर माइनस का x प्लस ए अपॉन में y माइनस का टू, तो जो जो कि यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास में आ, देखो अब यहाँ से टेंजेंट की इक्वेशन निकाल सकते हैं पर अगर चाहे तो, देखो कैसे, यहाँ पर आ जाएगा y माइनस का टू माइनस का dx अपॉन में dy x प्लस का a है ना, ये तो है ना, देखो ध्यान से y माइनस का टू और dx अपॉन माइनस का dx upon dy x plus a है ना। तो यार देखो यहाँ से dy by D x पे आप निकाल सकते हो point पर, देखो a आपका माइनस वन दे रखा है, a आपका माइनस वन दे रखा है यहाँ पर, है ना, a अपन ने माइनस वन निकाल लिया था ना, तो आप यहाँ पर a की वैल्यू माइनस वन रख दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा d y by d x बराबर आ जाएगा x माइनस का वन अपॉन वाई माइनस का टू। तो अगर मैं यहाँ पे y माइनस टू है ना, तो वहाँ पे प्लस माइनस रूट थ्री रख दूंगा, तो d y by d x आ जाएगा ना। अब d y by d x आ जाएगा अपने पास में, ठीक है, ये तो माइनस का वन है, ए की जगह माइनस वन रख दोगे आप, है ना, ए की जगह माइनस वन रख दोगे तो जीरो कोमा तो माइनस वन अपॉन में प्लस माइनस रूट थ्री आ जाएगा, माइनस वन अपॉन में प्लस माइनस का रूट थ्री आ जाएगा, तो माइनस वन अपॉन में प्लस माइनस रूट थ्री आएगा और माइनस अभी बाहर है तो प्लस वन अपॉन में प्लस माइनस रूट थ्री आ जाएगा। ये d y by d x है। अब अपने को यहाँ पे रखना है तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस माइनस का रूट थ्री है ना, तो basically d y y minus का टू इक्वेशन आ गई प्लस माइनस का रूट थ्री एक्स माइनस का वन, ये इक्वेशन आ गई नॉर्मल की। और नॉर्मल की जो इक्वेशन है normal at P and Q on the curve C intersect x axis at point R and S, है ना। अब वो एक्स एक्सिस को point आर और एस पर कट कर रहा है, तो एक्स एक्सिस पर कट कर रहा है तो वाई क्या करोगे, जीरो कर दोगे, है ना, तो वाई को आप कर दोगे जीरो, तो यहां से हमारे पास कितना जाएगा, वाई को जीरो कर दोगे तो माइनस का टू बाई रूट थ्री और माइनस का two by root three plus minus root three plus का वन। तो बेसिकली दो point आ गया ना, एक्स ये आ गया हमारा एक्स है ना, तो point क्या आ गया, आ गया माइनस का two root three plus one और माइनस का two sorry two by root three minus का वन है ना, सॉरी point आ गया अपने पास है माइनस का टू माइनस का two by root three plus का वन कॉमा जीरो और एक point आ गया आपका माइनस का टू बाई माइनस का root three, that means two by root three plus का वन कॉमा जीरो। अब इसके बीच में अपने को डिस्टेंस निकाल लेना, तो सिंपल है यार, है ना, आ, ये दिस माइनस दिस कर दोगे आप, ठीक है, तो माइनस का टू बाई रूट थ्री और माइनस का फोर बाई रूट थ्री आ जाएगा, है ना, फोर बाई रूट थ्री को हम लिख सकते हैं four root three by three, fourth option यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा, है ना, फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट आ जाएगा, ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, let y is equal to y of x be a solution of the differential equation x cos x dy plus uh, xy sin x y cos x minus का one dx equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे uh, हमें दे रखा है dy by dx दे रखा है इस फॉर्म में x y sin x plus y cos x minus का वन dx है ना। तो यहाँ से अगर dy by dx निकालते हैं तो आ जाएगा x sorry y tan x, ठीक है भाई, x cos x डिवाइड कर देंगे तो y tan x प्लस में y बाई x माइनस में वन अपॉन में x cos x, ठीक है। तो यहाँ से बराबर में जीरो तो मिल गया ना अपने को, देखो क्या मिल गया dy by D x और यहाँ पे मिल गया y टेन एक्स प्लस में वन बाई एक्स बराबर one by x cos x. अब आपको पता है इससे इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकल जाएगा e की पावर में y के साथ जो पूरा का पूरा है टेन एक्स प्लस का one by x d x, tan x का होता है एल एन सेक एक्स प्लस का एल एन एक्स, तो यहाँ से क्या आ जाएगा एक्स सेक एक्स आ जाएगा, ठीक है, एक्स सेक एक्स आ गया। अब देखो आप बस डायरेक्ट निकाल दोगे y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर right hand side into integrating factor है ना, तो वन अपॉन में एक्स कोस एक्स इंटू में एक्स सेक एक्स कर दोगे आप, है ना, d x, x x cut गया, cos one upon cos x भी क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है टेन एक्स होता है, तो y into x sec x बराबर आ जाएगा टेन एक्स और प्लस का सी, खत्म हो गया, ठीक है। अब देखो क्या लिखा हुआ है ना आगे, आगे लिखा है pi by three y of pi by three is equal to root three. तो आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो आपने यहाँ पे y of pi by three, y की जगह वाई एक्स की जगह पाई बाई थ्री रख देंगे तो y of pi by three क्या हो जाएगा आपका x के पाई बाई थ्री रख देंगे ना, तो pi by three sec pi by three, sec pi by three is nothing but two is equal to tan pi by three is root three plus का सी, ठीक है। तो ये तो आपको कितना दे रखा है, रूट थ्री के बराबर दे रखा है ना, तो रूट थ्री इंटू टू बराबर रूट थ्री प्लस का सी, तो सी के लिए आ गए ना आपके पास रूट थ्री के बराबर, सी के लिए रूट थ्री के बराबर आ गए है ना, ठीक है, सी के वैल्यू रूट थ्री के बराबर आ गए है ना। तो यहाँ से एक्स इंटू वाई है ना, एक्स इंटू वाई अगर आप लिखोगे यहाँ से तो आ जाएगा tan x upon sec x, that mean sine x plus का रूट थ्री कोस एक्स। अब आपको डिफ्रेंशिएट करना है, तो पहली बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स का डिफरेंस, एक्स को रखेंगे इट इज, वाई का differentiation y dash plus y को एज इट इज और एक्स का करेंगे तो वन आ जाएगा, है ना, और इधर आ जाएगा कोस एक्स प्लस का सॉरी कोस एक्स और रूट थ्री कोस एक्स कितना हो जाएगा, वो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का रूट थ्री साइन एक्स। एक और बार कर देंगे यहाँ पर, है ना, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स को रखेंगे as it is, y dash का हो जाएगा y double dash plus y dash को रखेंगे एज इट इज, एक्स का करेंगे तो वन आ जाएगा और प्लस का वाई डैश इक्वल टू में कोस एक्स हो जाएगा माइनस का साइन एक्स और minus root three cos x, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो पाई बाई सिक्स रखोगे ना, y double dash pi by six, तो pi by six y double dash pi by six और two y double y dash pi by six, तो डायरेक्ट इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो देखो minus sine pi by six is nothing but minus का root three by two, sorry minus का वन बाई टू, ठीक है, minus root three into minus cos pi by six तो आ जाएगा माइनस का थ्री बाई टू, तो माइनस का वन बाई टू माइनस का थ्री बाई टू का मोड कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का वन बाई टू माइनस का थ्री बाई टू का मोड आ जाएगा टू के बराबर, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पर टू आ जाएगा, ठीक है बेटा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, if the solution curve of the differential equation y minus का two l n x d x plus का x l n x square d y is equal to zero, x is greater than one, passes to the point e comma four by three and e to the four comma alpha, then alpha is equal to, ठीक है। इक्वेशन है अपने पास में y माइनस का two l n x d x plus का x l n x square d y बराबर जीरो, ठीक है।
तो यहाँ पे भी कहानी सिंपल हो रही है यार, है ना। देखो कैसे सिंपल हो रही है। एल एन एक्स स्क्वायर को अपन लिखना चाहे तो टू एल एन एक्स लिख सकते हैं यार, है ना। अब आप क्या करो ना, two x L N x से डिवाइड कर दो इसको, तो y अपॉन में टू एक्स एल एन एक्स यहाँ पर आ जाएगा, माइनस में यहाँ पे आ जाएगा माइनस का वन बाई एक्स और प्लस में d y by d x आ जाएगा, ठीक है, बराबर जीरो। तो यहाँ से d y by d x यहाँ पे आएगा प्लस का वाई अपॉन में two x L N x बराबर हमें आ गया वन बाई एक्स। अब आपको वापस से लीनियर Differential Equation दिख गई है ना, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेंगे। यहाँ पे आ जाएगा ई की पावर में one by two x L N x, ठीक है, सोल्व करेंगे। देखो एल एन एक्स को टी मानते हैं, one by x d x d t में चला जाएगा, मैं तो ये मानता हूँ। तो यहाँ पे आ जाएगा ई की पावर में one by two, one by two तो बाहर है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा L N of L N x. अब देखो यहाँ पे लेकर आओगे, इंटरचेंज करोगे तो आ जाएगा रूट एल एन एक्स, है ना। तो बस आप यहाँ पे y into integrating factor root L N x बराबर यहाँ पर आ जाएगा वन बाई एक्स इंटू में root L N x. L N x को टी मान लेंगे तो यहाँ पे one by x d x d t में चला जाएगा, तो यहाँ पे कितना जाएगा, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो y into root L N x बराबर में यहाँ पे आ जाएगा एल एन एक्स की power three by two upon में थ्री बाई टू और प्लस का सी। बोला हुआ है कि ये जो इक्वेशन है passes through the points e comma four by three है ना, एक्स की जगह ई और वाई की जगह फोर बाई थ्री, तो four by three is equal to two, x की जगह ई रखेंगे तो वन, वन की three by two is nothing but one, ठीक है, प्लस का सी। तो यहाँ से सी की वैल्यू आ जाएगी टू बाई थ्री, तो सी की वैल्यू टू बाई थ्री आ गई ना। अब y x की जगह पे ई की और फोर रख देंगे तो y निकाल लेंगे, y अपने को अल्फा दे रखा है तो अल्फा निकालना है भाई ना, तो अल्फा इंटू में ई की और फोर, फोर का रूट कितना जाएगा टू आ जाएगा, टू अपॉन में थ्री, एल एन ई की और फोर, अब फोर, फोर की और three by two eight into में एट और प्लस का सी कितना है, सी अपना कितना आया था टू बाई थ्री आ गया था ना, तो two by three, two by three into nine six और अल्फा बराबर आ जाएगा थ्री के बराबर, है ना। अल्फा है आपसे पूछा है तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री के बराबर आ जाएगी। बस सिंपल सिंपल कैलकुलेशन थी बेसिकली, है ना, ठीक है। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, let the solution x of x is equal to x of y, y is between zero and pi by two of the differential equation ln cos y whole square into cos y dx minus का one plus three x ln cos y sin y dy is equal to zero, ठीक है। तो uh, इसमें क्या करेंगे ना, यहाँ पे uh, इसको सोल्व करने के लिए हमने इसको डिवाइड कर दिया L N cos y square cos y से ना, तो यहाँ पे कितना जाएगा माइनस का वन अपॉन में ये आ जाएगा पूरा का पूरा एल एन कोस वाई का होल स्क्वायर है ना, और कोस वाई प्लस का थ्री, अब देखो यार है ना थ्री एक्स, अब देखो L N cos y already है तो यहाँ पे एल एन कोस वाई जो है ना उससे डिवाइड करेंगे यहाँ पर, तो एक एल एन कोस वाई कट जाएगा, एल एन कोस वाई बचेगा और इनटू में कोस वाई भी बचेगा, है ना, और बाहर है साइन वाई डी वाई। तो देखो कहानी थोड़ी थोड़ी आसान बन रही है, अगर हम देखें ध्यान से तो y के फंक्शन ज़्यादा नजर आ रहे हैं, तो लीनियर Differential Equation y में बन जाएगा। कैसे, अब आप क्या करो ना, वहां से dy से डिवाइड कर दो तो dx अपॉन dy बराबर आ जाएगा, देखो ये माइनस जो है ना तो इसको इधर रहने दो, माइनस का यहाँ पर आ जाएगा थ्री अपॉन में, अब देखो एल एन कोस वाई तो है सही अपने पास में, और साथ में क्या बन जाएगा ना आपका sine y upon cos y बन जाएगा, जो कि टेन वाई बन जाएगा इंटू में एक्स, ठीक है, और बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर में चला जाएगा टेन वाई अपॉन में एल एन कोस वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, ये है कहानी भैया ना। अब अगर आप माइनस ये minus L N cos y को देखो तो एल एन सेक वाई है ना, अब आप जानते हो टेन वाई का integration L N sec y है, तो एल एन सेक वाई को टी मानेंगे तो टेन वाई, अच्छा आप देखो इंटीग्रेटिंग फैक्टर की बात चल रही है ना, ई की पावर में इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, ई की पावर में minus three tan y upon में एल एन कोस वाई, ठीक है। अब यार यहाँ पे देखो ध्यान से, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने के लिए देखो minus L N cos y को अगर अपन टी मान लेते हैं ना तो टेन वाई डी वाई आपका डी टी बन जाएगा। देखो कैसे, क्योंकि minus L N cos y nothing but L N sec y, और एल एन सेक वाई का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, टेन वाई हो जाता है। तो यहाँ पे आ जाएगा आ, ये आ जाएगा देखो टेन वाई डी वाई और ये डी टी टी आ जाएगा ना, आपने भाई इसको टी माना तो ऊपर डी टी दिख गया, तो डी टी अपॉन टी, और डी टी अपॉन टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा, डी टी अपॉन टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा एल एन टी, तो that means L N of L N sec y, ठीक है भाई। आपने वैसे तो minus L N cos y को टी माना है, तो minus L N cos y को टी मानोगे ना तब जाके आपको टेन वाई क्या मिलेगा, डी टी में मिलेगा, है ना, ठीक है। तो ये आपको मिलेगा, और यहां से कितना जाएगा, E L N sec y आ जाएगा, है ना, ठीक है। अब यहां से हमारे पास में आंसर आ जाएगा directly x into integrating factor L N sec y बराबर, ठीक है, अब यहाँ पे देखो माइनस का टेन वाई, क्योंकि यहाँ पे एल एन सेक वाई की जगह हम लिख देंगे माइनस का एल एन कोस वाई, उससे क्या फायदा होगा, एक एल एन कोस वाई कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा। और अभी तो जस्ट किया अपन ने इसका इंटीग्रेशन है ना। अच्छा यहाँ पे अपन ने गड़बड़ कर दी, यहाँ पे थ्री भी था ना, थ्री भी आएगा तो एल एन सेक वाई का क्यूब आ जाएगा, है ना। तो इस बार जो एल एन कोस वाई आएगा ना वो ऊपर आएगा, नीचे की जगह ऊपर आएगा भाई, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे एल एन सेक वाई लिखा हुआ है, अगर मैं एल एन सेक वाई को जेड मानता हूँ तो टेन वाई डी वाई क्या हो जाएगा, डी जेड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा एल एन सेक वाई का होल स्क्वायर अपॉन में टू प्लस का सी। अब आप चाहो तो इसको एल एन कोस वाई पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं, स्क्वायर है ना, स्क्वायर में कोई दिक्कत नहीं बेटा ना, तो x l n sec y हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बोला हुआ है x of pi by three is equal to one by two L N two, तो x of pi by three मतलब यहाँ पे y की जगह पे पाई बाई थ्री अपने को रखना है भाई ना, तो सेक पाई बाई थ्री कितना हो जाएगा x of pi by three, तो यहाँ पे रख देंगे one by two L N two into में सेक पाई बाई थ्री हो जाएगा टू, तो एल एन टू बराबर में sec pi by three two L N two आ जाएगा, एल एन टू का स्क्वायर बाई टू और प्लस का सी, एल एन टू से एल एन टू कट जाएगा, ठीक है ना, और सी की वैल्यू निकल कर आ जाएगी यहाँ से वन माइनस का एल एन टू का स्क्वायर बाई टू, और बस फिर उसके बाद में एक्स पाई बाई सिक्स रख देंगे, तो एक्स पाई बाई सिक्स रख दे देंगे और यहाँ से एक्स पाई बाई सिक्स रखेंगे तो सी की वैल्यू भी यूज करेंगे ना, तो सेक पाई बाई सिक्स कितना आ जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, तो L N root three by two और यहाँ पे भी आ जाएगा L N root three by two और यहाँ पे अपॉन में टू और सी की जगह यहाँ से रख देंगे, तो फाइनली जो आंसर आएगा ना वो देख लेते हैं अपन। फाइनली हमारा आंसर आएगा ट्वेल्व। और मैं आपको एम और एन की वैल्यू बता देता हूँ, एम की वैल्यू फोर आएगी और एन की वैल्यू टू आएगी भाई ना, एम की वैल्यू फोर और एन की वैल्यू टू आएगी, ठीक है। सॉरी यहाँ पे uh, यहाँ पे गड़बड़ कर दी अपन ने, x into integrating factor cube है ना यहाँ पर यार, ठीक है, क्यूब है यहाँ पर, यहाँ पे गड़बड़ कर दी थी अपन ने, तो एल एन टू का क्यूब आएगा ना यहाँ पर। अच्छा आपको पता है सी की वैल्यू जीरो आ गई, सीधा सीधा सी की वैल्यू जीरो आ गई ना। अब देखो काम आसान हो गया, सी की वैल्यू जीरो आ गई, इसका मतलब ये है ही नहीं। अब तो डायरेक्ट आप पाई बाई सिक्स रखोगे ना तो यहाँ पे आ जाएगा L N root three by two का क्यूब एल एन, ये तो देखो बेसिकली एक L N sec y by two बचेगा ना only, L N sec y by ये यहाँ से आ जाएगा देखो x L N sec y बराबर वन बाई टू, ये बचेगा x L N sec y बराबर बराबर वन बाई टू, तो ऐसे भी लिख सकते हैं one by two L N sec y बचेगा। अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे वाई की जगह पे क्या रख देना है पाई बाई सिक्स, तो sec pi by six is nothing but L N root three by two, L N root three by two आएगा, स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा थ्री बाई फोर आ गया ना। देखो एम की वैल्यू थ्री और वाई की एन की वैल्यू फोर आ जाएगी तो ट्वेल्व आ गया वैसे, है ना। तो कैलकुलेशन इतनी लंबी थी नहीं, है ना, आसान है। तो यहाँ पे क्यूब आएगा बस, है ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है if y is equal to y of x is the solution of the differential equation this, ठीक है, such that y of 2 is equal to 2 by 9 log 2 plus root 3 and y of root 2 is equal to alpha log e base e root alpha plus beta plus beta minus sorry यहाँ पर है प्लस बीटा माइनस का root gamma alpha comma beta comma gamma is natural number then alpha beta gamma is equal to, ठीक है। तो चलिए वे कहानी सोल्व कर लेते हैं इसको। देखो यार यहाँ पे सीधा सीधा दिख रहा है इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा अपने पास ई की पावर में फोर एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस वन, है ना। अगर आपको दिख रहा होगा तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को क्या मान लेंगे, जेड मान लेंगे। तो यहाँ पे टू एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा, डी जेड हो जाएगा। तो टू ए डी एक्स अपॉन में और जेड लिखा हुआ है, डी एक्स अपॉन में जेड कितना जाएगा, देखो ध्यान से, डी एक्स अपॉन में जेड है ना, एल एन जेड आ जाएगा ना, तो L N x square minus का वन आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ से आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब तो सिंपली हो जाएगा ना y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर right hand side into integrating factor. अब देखो एक एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर से x square minus one cancel करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस वन आ जाएगा ना। इसको सोल्व करना टिपिकल नहीं है ना, एक्स एक्स ये आ जाएगा एक्स क्यूब माइनस का एक्स प्लस का टू एक्स स्क्वायर और माइनस का टू, इसका इंटीग्रेशन आपको करना है। तो यहाँ से आ जाएगा x square four by four minus का x square by two plus का two x cube by three minus का टू एक्स बाई टू और प्लस का सी, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे कहानी ये है ना। अब यहाँ पे हमें y ऑफ टू मतलब हम यहाँ पे क्या करेंगे, x की जगह पे टू रख देंगे और y की जगह पे two by nine log two plus root three रख देंगे। तो two by nine log two plus root three है ना, और x की जगह पे सब जगह टू रख देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा देखो फोर माइनस का वन, फोर माइनस का वन हो जाएगा थ्री, थ्री का square nine is equal to, यहाँ पे सब जगह टू रख देंगे तो आ जाएगा टू क्या four, sixteen by four, four आ जाएगा, है ना, माइनस का टू स्क्वायर बाई फोर तो यहाँ से आ जाएगा टू, और यहाँ पे आ जाएगा टू क्यूब टू क्या फोर, सिक्सटीन बाई थ्री, और माइनस का वहां से आ जाएगा टू से टू तो कैंसिल हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पे माइनस का टू एक्स ही तो आएगा ओनली, है ना। एक बार चेक भी कर लेते हैं फटाफट से, x square four by four minus x square by two, two x cube by three और माइनस का टू एक्स आएगा, ठीक है। माइनस का टू एक्स में माइनस का फोर आ जाएगा प्लस का सी आपका, है ना, ठीक है। अब तो बस यहाँ से कैलकुलेशन कैलकुलेशन खेलनी है अपने को। तो देखो फोर से माइनस का फोर कैंसिल हो गया आपका, माइनस का सिक्स टेन बाई थ्री आ गया यहाँ से ना, प्लस का सी है ना, ये बराबर है इसके। तो बस आप समझ गए ना, ऐसे यहाँ से नाइन से टू बाई नाइन तो कैंसिल हो गया आपका, है ना, और टू बचेगा, और यहाँ से टू से टेन फाइव टाइम्स सॉरी यहाँ पे टेन रहेगा अपना, है ना, तो टू और ये स्क्वायर चला जाएगा तो टू प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, और यहाँ से ई की पावर टेन बाई थ्री और इंटू ई की और सी, वहाँ से सी की वैल्यू निकल निकाल लेंगे अपन, है ना। सी की वैल्यू आपको बता देता हूँ यहाँ पर, आ, अगर मैं यहाँ पर क्वेश्चन को चेक करता हूँ और यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस वन है और यहाँ पे four x upon x square minus one है, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पे आ, इसके अकॉर्डिंग देख लेंगे अपन, है ना। यहाँ पे अगर फाइव बाई टू करेंगे ना तो हमारा आंसर सही बैठेगा यहाँ पर, है ना। फाइव बाई टू अगर यहाँ पर होता है तो हमारा जो आंसर है ना वो यहाँ पर करेक्ट बैठेगा। फाइव बाई टू लेंगे तो root x square minus one आएगा और यहाँ पे कैलकुलेशन में चेंजेस आएंगे, है ना, ठीक है। यहाँ पे कैलकुलेशन में चेंजेस आएंगे और सी के लिए माइनस का रूट थ्री आएगी ना। बस आपको यहाँ यहाँ पे क्या करना है ना कि यहाँ पे अपॉन में आ जाएगा root x square minus one, या फिर यहाँ पे फाइव बाई टू है ना। और अगर ऐसे भी अगर आप चेक करते हो ना तो एक यहाँ से एक अलग आंसर आ जाएगा अपने पास में। देखो लोग आ रहा है यहाँ पर सी में तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से भी सी की जो अल्फा बीटा गामा अगर हम कंपेयर करते हैं तो वहाँ से भी निकल सकता है, ठीक है। पर बेसिकली कैलकुलेशन में यहाँ पे फाइव बाई टू दे रखा है तो फाइव बाई टू से अगर हम सोल्व करते हैं तो एक अलग दोनों से चेक कर लेंगे, एक इसे चेक कर लेंगे और एक फाइव बाई टू रखकर चेक कर लेंगे, ठीक है। तो फाइव बाई टू वाले केस में यहाँ पर क्या बन जाएगा, एक्स प्लस टू अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस का वन बच जाएगा ना, उसकी पावर वन बाई टू आ जाएगा। और इसके लिए हम इसको सेपरेट कर लेंगे, है ना, तो एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस का वन अलग हो जाएगा और रूट अंदर और प्लस का टू अपॉन में root x square minus one अलग हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए हम इसको टी स्क्वायर मान लेंगे रूट के अंदर को, तो ऊपर आपको डी डी टी नजर आएगा, ठीक है। इसमें भी सेम वैसे करेंगे, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस वन है तो इसमें तो क्या करेंगे, एक्स को सेक थीटा मान लेंगे और वहाँ सोल्व कर लेंगे। तो दो तरीके, दो अगर अलग अलग क्वेश्चन देखे जाए, अगर यहाँ पे फाइव बाई टू नहीं है तो ये आएगा और फाइव बाई टू होगा तो वो आएगा, ठीक है। दोनों से हम कर सकते हैं, पर दो, जो आंसर आएगा ना वो यहाँ से सिक्स आएगा, वो यहाँ से आ सकता है या फिर वहाँ से आ सकता है, ठीक है। तो इन दोनों में से एक जगह से यहाँ पे यहाँ पे आंसर आएगा सिक्स के बराबर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन ये था। तो <clears throat> हमने सारे क्वेश्चन देखे, सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन देखे, हमने जनरली पाया कि यहाँ पे लीनियर Differential Equation ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लीनियर Differential Equation को अच्छे से कंप्लीट करके चलो। होमोजीनियस से भी क्वेश्चन पूछे गए, वेरिएबल सेपरेबल से इतने क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, तो ऐसा नहीं कि वो हमारे लिए टफ है ना, वो बहुत ईजी है इसलिए वहाँ से क्वेश्चन कम आते हैं। पर अगर आ जाए तो आपको पता होना चाहिए वेरिएबल सेपरेबल में करते क्या हैं। पर बेसिकली अपना जो टारगेट होता है ना किसी भी क्वेश्चन को करने का, तो पहला होता है वेरिएबल सेपरेबल देखेंगे, नहीं मिलने पर हम चलेंगे उसमें लीनियर सॉरी होमोजीनियस में, फिर लीनियर Differential Equation में। और कहीं बार आपको एग्जैक्ट भी दिखता है, तो जैसे कि हमने बीच में एक क्वेश्चन देखा था एक्स वाई का होल क्यूब है ना, वहाँ पे अपने हमने देखा कि वहाँ पे एग्जैक्ट वाला फॉर्मेशन है, तो एग्जैक्ट भी आपको मिल सकता है। तो दोनों तरीके से तैयार हो। अगर एग्जैक्ट आता है और आपको नहीं भी दिख रहा है तो कोई बात नहीं, वो इन तीनों में से किसी न किसी मेथड से तो भी हो जाएगा, है ना, तो आपको उसमें घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए बहुत है, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।